हेलो, हाँ जी, सभी को नमस्कार। आप तो खुश दिखाई दे रहे, जैसे स्कूल छूटता है, घंटी बजती है तो फिर सब खुश होके भागते हैं। हाँ जी,
भैया वाघेला साहब को एक प्रश्न था, वो पूछना चाहते हैं।
हाँ जी,
भैया मेरा जॉइंट फैमिली है, बच्चे बिजनेस कर रहे हैं, तो कई एक पेट्रोल पंप है और कंस्ट्रक्शन का व्यवसाय कर रहे हैं।
हाँ।
तो जो हमने कोई आदमी जो हमारे वहाँ काम करते हैं तो उसको जो देते हैं हम, वो कैसे तय किया जाए? और बिजनेस करते हैं तो दर्शन के आधार पर बिजनेस में कैसे जो हम चीज़ें के मूल्य की कीमत नक्की कर सकते हैं, उसके लिए कुछ कह सकते हैं?
देखिए, ये थोड़े से क्रिटिकल से मामले हैं। एक तो ये कि जो भी लेबर वेजेस हैं वो के, केवल हाँ हमसे तय नहीं हो रहे हैं, पूरा एक सिस्टम है और उसमें आप कुछ भी फेरबदल करने जाते हो तो वो हमेशा के लिए है और कभी आपकी वाइबिलिटी कभी कम कभी ज़्यादा, वो मुझे नहीं पता क्या उसमें सिस्टम होता है। पर उसका एक आसान तरीका मेरे को ये समझ में आता है कि जो सैलरी दे रहे हैं देते रहिए, उनकी अदर फैसिलिटीज़ आप बढ़ा सकते हैं, उनके बच्चों की एजुकेशन के लिए क्या कर सकते हैं, कभी तीज त्योहार आता है तो गिफ्ट के रूप में क्या दे सकते हैं, हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से क्या सपोर्ट कर सकते हैं। तो सैलरीज जो है वो क्या करना है वो आप ही लोग तय करें, उसमें मेरा ज़्यादा योग्यता नहीं है कि, क्योंकि उसके डायनेमिक्स लंबे चौड़े हैं। लेकिन अदर जितने सपोर्ट आप करना चाह कर सकते हैं वो सपोर्ट्स बढ़ा सकते हैं उसमें, क्योंकि एक बार अच्छा सैलरी किसी एक की बढ़ाई, किसी एक की मतलब आपको लगता है कि इसकी योग्यता इसकी बढ़ा दें, वो एक बढ़ाने से बाकी में कम ज़्यादा होता है, तो उसके अपने वो हैं। लेकिन सपोर्ट सिस्टम को तो बढ़ाया जा सकता है, वो हमारे लिए वो उससे अलग हो जाता है। तो सैलरी को अपन डिस्टर्ब नहीं कर रहे हैं, सपोर्ट सिस्टम उनके लिए कितना बढ़ा सकते हैं, ये एक मेरे को आसान तरीका समझ में आता है। और तो जैसे जैसे हमारी समझ बढ़ेगी तो अपने सिस्टम में हम ही बेहतर सोच पाएंगे, तो कोई थंब रूल जैसा देना मुश्किल है।
मतलब मेरा ऐसा इसमें सोच बना है। जैसे हम खेती करते हैं, मान लीजिए खेती में जो लोग काम करते हैं उनके एक वो चल दिहाड़ी चलता है। जैसे यहाँ लगभग दो सौ रुपया पर डे पर हेड, यहाँ महिला पुरुष समान है, ऐसा मैं जब शर्मा जी के यहाँ तरफ गया था तो मैंने देखा था। तो ये क्यों समान है थोड़ा ये भी मेरे को समझना, समझने का मन था, कोई समझा सकता है तो मेरे को बताए कि समान क्यों है, क्योंकि अधिकांश जगह में ये अलग-अलग होता है। हार्डवर्क देखेंगे तो पुरुष ज़्यादा कर सकता है, तो लोगों ने पुरुष का अलग रखा है, महिलाओं का अलग रखा है, क्योंकि खेती का काम थोड़ा सा शरीर का हार्डवर्क वाला काम होता है। तो समान कैसे हो गया वो एक समझने की बात है। लेकिन फिर भी अब उसमें वो एक के यहाँ सेट है ऐसा नहीं है, वो पूरे उस इलाके में दो सौ रुपये चल रहा होता है, और उसमें आप कम ज़्यादा करते हो तो बाकी लोग भी ऑब्जेक्ट करते हैं या रेट बिगाड़ दिया, इस तरह की बातें आती हैं। तो उनको बाकी सपोर्ट सिस्टम जितना दे सकते हैं उतना दे दें। अच्छा, हमारी भी वायबिलिटी बहुत आ नहीं रही होती है। यदि जैसे हम ऑर्गेनिक कर रहे हैं या कुछ और कर रहे हैं तो उसमें खर्चे मुश्किल से निकल रहे होते हैं, तो उतने प्रॉफिट का वो नहीं है मार्जिन। लेकिन फिर भी हमारी कोई स्थिति है और हम कर सकते हैं तो एजुकेशन वाले पार्ट को बढ़ा दें, हेल्थ वाले पार्ट को बढ़ा दें, तीर्थ त्योहार में गिफ्ट वाले पार्ट को बढ़ा दें, तो उससे एक हमारा मन में भी संतुष्टि रहती है कि हम कुछ बेहतर कर पाए। अपने ही संतुष्टि का सवाल है। जी
जो आप कहते हैं कि पुरुष और महिला का क्यों ज़्यादातर पूरा एक फैमिली आता होता है, इसलिए उन लोगों को अच्छा रहे तो पुरुष के एक पुरुष है और तीन उसके फैमिली की महिला है, तो उनको वरना वो आते नहीं है, इसलिए फ्लैट ही गिनते हैं और फ्लैट ही पैसे देते हैं।
हाँ, अच्छा, तो ये उनकी तरफ से है, हाँ, आपका इसमें कुछ चलता नहीं।
उनकी तरफ से है, नहीं नहीं चलता है।
हाँ ठीक, फिर ठीक, बढ़िया, अच्छी बात है। हाँ जी, और बताइए। हाँ जी, आज तो आपका दिन है, आज मेरा दिन नहीं है, आज तो सुनने का दिन है।
हाँ, कल की कल एक बात जो सुनी, संतोष है तो प्रतिफल नहीं और प्रतिफल है तो संतोष नहीं। वो मेरे को मेरी ज़िंदगी के हिसाब से मैंने सोचा तो मुझे ऐसा लगा कि मैं उन्नीस सौ बयासी में बयासी में एक स्कूल में टीचर थी। वो स्कूल दादाजी यानी पांडुरंग शास्त्री जी के प्रेरित थी और वहाँ का जो वातावरण था इतना भावा भावपूर्ण पूर्ण वातावरण था कि वहाँ शिक्षक को भाई कहते थे और टीचर को दीदी कहते थे।
और कोई भी शिक्षक वहाँ पे ट्यूशन नहीं कराता था। जब भी बच्चे को सीखने को मन हो स्कूल में अथवा घर पे आके भी वो सीखता सीखता था। और इसके कारण बच्चों को भी इतना भाव रहता था अपने, और शिक्षक को भी पूरा संतोष मिलता था कि वो पूरे भाव से उसको पढ़ाते थे। और उसकी असर अभी तक 20 साल बाद भी जो वहाँ और वहाँ के जो बच्चे हैं पढ़ के इतना आगे बढ़े, कोई राष्ट्रीय लेवल तक वॉलीबॉल प्लेयर बना, कोई डॉक्टर बने हैं, कोई इंजीनियर बने हैं, और इतने सालों के बाद भी उनका जो भाव है वो अभी भी कायम है। तो मेरे को ये बात एकदम फिट लगी कि सच्ची बात है, प्रतिफल की अपेक्षा के बिना जो कार्य किया जाए, व्यवहार किया जाए, वो शायद बहुत ही अर्थपूर्ण हो, होता होगा। और दूसरी बात ये कि एप्रिसिएशन के बा, बारे में आपने कहा, तो हम कई बार हमारे सामने हमारे आजू बाजू के व्यक्ति को अप्रिसिएट नहीं कर पाते हैं, क्योंकि हमारे मन में उसके बारे में जो चित्रण पहले से छवि होती है वो कुछ विपरीत होती है। तो हम सोचते हैं कि ये जो उसने प्राप्त किया है वो प्रिय
वो वो भी एक कारण है, दूसरा ये भी कारण है कि हम भीतर से खुश नहीं हैं। तीसरा ये भी कारण है कि एक गहरी मान्यता है कि किसी के सामने उसको अप्रिशिएट नहीं करता है, उससे वो बिगड़ जाता है।
हाँ,
ये पुरानी बहुत गहरी मान्यता थी, तो किसी के सामने उसको अप्रिशिएट करना ही नहीं होता है।
हाँ, हाँ, वो हमारे में गुजराती में एक कहावत है कि वखाणी खीचड़ी डाढ़े चढ़े।
हाँ,
<laughs> यही काम करती होगी शायद।
है, ऐसे ही है ना ये क्या मैं ये, ये है। हाँ, मतलब फिर दोबारा उसकी गलती बताओगे तो बोलेगा कल तो तुम अच्छा बोल रहे थे, आज तुम गलती बता रहे हो। और उसको उसकी अच्छाई बताने से वो फिर उसको मान लेगा कि मैं अच्छा ही हूं, फिर वो अपने अंदर और अच्छा ही नहीं करेगा, गैप नहीं देखेगा, वो मान लेगा कि मैं अच्छा ही हूं। तो ऐसी पुरानी मान्यताएं इस तरह की भी हैं, हवा में उड़ने लगेगा।
भैया
हाँ
जो भाव आ रहे हैं आज की जो शेयरिंग जो उपयोगिता पूरे शिविर में रही उसको मैं एक गीत के तौर पर लिख रहा हूँ कुछ देर में लिखा जाएगा तो उसको शेयर करूंगा।
हाँ, लास्ट में करेंगे।
लास्ट में मजा नहीं आया बीच में कर देंगे थोड़ा। थोड़ा बीच में मतलब आधे घंटे में लिखा जाएगा लिखने के बाद में मैं पढ़ता हूँ।
गीत तुम लिखोगे यार, कहाँ करना है उसको हम बताएंगे।
मतलब शेयरिंग
तुमको इंतजार भी तो आना चाहिए।
शेयरिंग है थोड़ा। आज थोड़ी देर में होती है।
<laughs> इंतजार भी कोई चीज होती। हाँ जी, तो माइक आपके हाथ में है, स्वेच्छा से आप अपनी अपनी शेयरिंग करते जाएं।
हाँ।
पिछले सात दिन में हमको क्या मिला और आगे के लिए हमारा क्या संकल्प बनता है, ऐसा हम बढ़िया शेयरिंग करें तो मैं ऐसा लगता है मैं भी उधर ही आ जाऊं ताकि आप मेरी तरफ ना देखें।
सो जो छू गने, छू जाने वाली जो बात है ना, वो सहअस्तित्व का प्रतिरूप मानव है। मेरा नाम शीतल शाह है, मैं गांधीनगर से हूँ। तो सहअस्तित्व का प्रतिरूप मानव है और अस्तित्व ही सहअस्तित्व है। अस्तित्व में चार अवस्था है और मानव के अलावा बाकी तीनों अवस्था निश्चित आचरण में। मैं खुद आचरण पूर्वक जीना जीता हूं तब वो जीना है। तो यानी मेरे खुद में ही चारों अवस्था है और वो उस, वो एक मेन पार्टी जो आचरण पूर्वक मैं नहीं करता हूं तो पूरा वो अस्त व्यस्त हो गया है। तो मेन पॉइंट इज आचरण पूर्वक जीना है। सेकंड, शरीर को ऊर्जा भोजन से मिलती है, मुझको ऊर्जा खाली स्थान जो स्वयं ऊर्जित है उससे मिलती है। अब भोजन से जो ऊर्जा मिलती है वो सीमित है, तो रेगुलर बेस पे लेना पड़ता है। ना इंपॉर्टेंट पॉइंट कि मैं अक्षय बल संपन्न तो मेरी ऊर्जा डिस्ट्रॉय कहाँ होती है? तो पता चला कि मेरी इच्छा, विचार और आशा क्या है और उसका जब मैं ट्रांसफॉर्मेशन करता हूं और एनडीएस पूर्वक जीता हूं तो वो जीवन क्रिया में जो मैं समझा तो मेरा जीना है और तभी निरंतर सुख है और वो निश्चित आचरण पूर्वक जीना है। थर्ड पॉइंट इज संबंध, जिंदा रहने पर शरीर के आधार पर और अस्तित्व सज व्यवस्था के आधार पर। तो डिटेल किया तो पता चला कि संबंध में तो अभी मैं क्या करता हूं नहीं, वो पूरा गैप दिखाई दिया। फिर पता चला कि जीना वास्तविकता के साथ है, कल्पना के साथ नहीं है। तो पता चला कि नियम का विरोध करता हूं, यानी मैं जैसा चाहता हूं या तो आ, वैसा नहीं होता है, मनमानी करता हूं तो दुख होता है, तो वो भी क्लियर हुआ। देन मानव लक्ष्य, मानव लक्ष्य पूर्वक, मानव लक्ष्य को पहला तो पहचानना, फिर उसके पूर्वक जीना, तो फिर परिवार और अखंड समाज दोनों पूर्ण हो जाता है। इन शॉर्ट मेरी उपयोगिता ही मेरा जीना है, बाकी जो बताया खाना पीना है। और उसमें आज सुबह अभी यहाँ बैठा ना तो एक वो भी पता चला कि हम जो निरंतर सुख की बात करते हैं तो जिंदा रहने में एक चीज निरंतर है। जब तक मैं जीना नहीं जीता हूं तब तक शरीर का आना जाना निरंतर रहता है। <laughs> और हाँ, वो बाकी तो शरीर बदलता रहता है। यानी दूसरा, मैं आपको सबसे पहले अब कृतज्ञता का भाव जो है, लेकिन मेरे पास वर्ड्स नहीं है तो मैं कुछ बोल नहीं पाऊंगा। बट विनू भाई एंड टीम, किचन की पूरी टीम जिन्होंने इतना बढ़िया खाना खिलाया और इतना केयर लेके ध्यान दिया है, सांदीपनी टीम, ये वीडियो भाई पूरे उनकी टीम, सबको मैं कृतज्ञता अदा करता हूँ। और एक्चुअली ये कृतज्ञता वर्ड्स तो बहुत बड़ा है, वो पता चल गया है। तो मैं जब ये बोलता हूँ कि कृतज्ञता, तो उसमें भी जब मेरा भाव, क्योंकि एक चीज तो पता चला कि जब आचरण जो होता है ना वो बोला नहीं जाता, वो सीधा व्यक्त हो जाता है, और जो बोलते हैं ना वो आचरण नहीं है। <laughs> यानी, अ, वो तुरंत रिफ्लेक्ट हो ही जाता है जब आचरण में होता है तो। So thank you so much.
आते जाएँ और थोड़ा सा ये देखते हुए कि 11 कितने बजे तक अपने लिमिट है, 11 तक हमारी लिमिट है, तो कंटेंट बोलने की बजाय आपके मनोभाव को ज़्यादा बोलें। मेरा क्या संकल्प बना उसको अपन ज़्यादा बोलें।
हाँ भैया, आ, मेरा नाम विशाल और मैं अहमदाबाद से हूँ। तो आ, जो काफ़ी सारी चीज़ें निकल रही थी तो मैंने चीज़ों को एक्शन क्वेश्चंस के पॉइंट में थोड़ा समराइज़ किया मेरी तरफ से। तो आपके कुछ कुछ स्टेटमेंट्स जो थे आ, वो काफ़ी मायने करते हैं। जैसे सूत्र था, सूत्र भी, उससे अलावा भी आप बहुत सारी चीज़ें बताई है, तो जब लिखी जाती है तो वो बहुत याद आती थी अच्छे तरह से। तो पहली सबसे पहले कि मेरी पहचान क्या है, वाकई में मेरी पहचान क्या है, वो स्टेटमेंट वाकई में जब मैं फील कर रहा हूँ तो वो बहुत इंपॉर्टेंस बन रहा है। जब मेरे को वो लग रहा है कि मैं जीवन हूँ और वो चीज़ समझता हूँ, तब बाकी सारी चीज़ें जिस तरह से सापेक्ष में चीज़ों को देखता हूँ तब काफ़ी सुकून सा भी लगता है, पर साथ साथ में रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है तो वो भी बनती जा रही है। पर वो चीज़ भी समझ में आ गई कि अभी तक जो हम संबंध को देख रहे थे वो पूरे का पूरा पीएचएल की तरफ से देख रहे थे, और एनडीएस की तरफ सोचना वाकई में मैं ये शिविर का सबसे अच्छी चीज़ है कि मैं हर एक चीज़ को यदि एनडीएस की तरफ से सोचता हूँ तो काफ़ी सारी चीज़ें सॉल्व हो जाती है। अ, तो ये फील होना शुरू हुआ। दूसरी बात है कि जब तक और एक चीज़ बनी कि जब तक घटना नहीं घटती है तब तक समीक्षा नहीं हो पा रही है। तो अब समीक्षा करनी है तो मेरे को किसके हिसाब से करनी है, तो वो भी समझ में आ रहा है। जब भाव की बात हो रही थी, भाव की बात हो रही थी, तो कभी भाव तो हमने हमेशा जितने भी बार सोचा है तो हमने पीएचएल की तरफ से ही सोचा है, एनडीएस की तरफ से नहीं सोचा था। तो लग रहा है कि वहाँ पे वाकई में ही सुकून है ऐसा लग रहा है। जब हम न्याय धर्म सत्य के हिसाब से देखते हैं तो उसमें सुकून है ऐसा महसूस हो रहा है। चीज़ों को वहाँ से ढूँढने में चीज़ें अच्छी अच्छी लग रही है वो चीज़ों को। तो वे एक चीज़ आया।
तो वस्तुओं को, वस्तुओं में वास्तविकता ढूंढने से तो बहुत ईजी बन रहा है, वो चीज़ें काफ़ी आसानी से हो पा रही है, पर भाव के अंदर की जो वास्तविकता है वो ढूंढना है वो थोड़ा वो अब लग रहा है कि वो ढूंढा जा सकता है, वो चीज़ों को ढूंढनी है। तो एक्शन में मेरे लिए बना है कि मैं जीवन हूँ और मैं क्यों जी रहा हूँ, और मेरे को लग रहा है कि मैं हर एक दिन के आ, सोने से पहले या सुबह उठ के मैं एटलीस्ट वो चीज़ कर सकता हूँ कि मैंने क्या किया, उतनी समीक्षा में जितनी भी समझ है उसके हिसाब से कर ही सकता हूँ। फिर एक था शब्द से अर्थ एंड अर्थ से उसकी वास्तविकता। तो ये चीज़ें इसलिए आई थी, ये चीज़ इसलिए मैंने लिया है कि अपने पास हम पकड़ ले तो मेरे पास चौदह बुकें है या तेरह बुक जो भी है, तो उसके अंदर शब्द है, उसने वास्तविकता को भी डिफाइन किया है। तो शब्द है, उसका अर्थ समझना है और उसकी वास्तविकता तरफ जाना है। तो ये भी एक अच्छे से छू लिया है वो चीज़ की अर्थ को समझ, अर्थ को समझ के वास्तविकता और जाना है, जिसमें पूरे के पूरी नेगेटिविटी कोलैप्स हो रही है और वो मैं भी देखना चाहता हूँ, फील करना चाहता हूँ कि वाकई में वो चीज़ें हो रही है कि नहीं। तो मैं चाहूँगा कि हर एक दिन के बाद भी मैं वो चीज़ों को देखूँ कि क्या वाकई में ही ऐसा हुआ कि नहीं, वो एक मैं एक्शन मेरे तरफ लेना चाहता हूँ। और शिविर में भी बहुत सारी अच्छी घटना हुई है और कई सारी घटनाएं हुई जिसको मेरे को एज ए यूज़ केस मैंने ले लिया है, उसकी समीक्षा मैं करूँगा एनडीएस की तरफ से, जाकि मेरे को पता चले कि क्या वाकई में ही। तो समझ के हिसाब से अभी फ़िलहाल मैंने ट्राई किया तो मैं अभी भी पी एच के पी एच एल की तरफ ही मूव हो रहा था, मैं अभी भी वो ठीक से समीक्षा नहीं कर पा रहा था और शांति नहीं ले पा रहा था। जो घटनाएं मेरे लिए अच्छी नहीं थी वो घटना को भी मैं अभी भी शांति से नहीं ले पा रहा हूँ। तो मैं और ट्राई करूँगा कि वाकई में भी एनडीएस से मैं उसमें वो घटनाओं में से मेरे को फ़ायदा हो रहा है। बच्चे मनोरंजन नहीं है, अभी तक मैं बच्चों के साथ बहुत खेलता था, बहुत करता था, पर पता चला कि मैं उस मनोरंजन कर रहा था, पर अब पता चला कि वो मनोरंजन का साधन नहीं है। दूसरी बात है कि विश्वास और प्रेम, कहने के लिए तो विश्वास और प्रेम तो था, है, मेरे में है, ऐसा हम कह रहे हैं, पर अब नई जो परिभाषा आई है उससे हिसाब से अब लग रहा है कि विश्वास और प्रेम जिया जा सकता है। अभी तक जो विश्वास और प्रेम बाहर की तरफ था वो नहीं करना है, वो पहले मैं खुद में बना लूँ तो उससे काफ़ी हो जाएगा। दूसरा, हम लॉजिकल लॉजिक बहुत लगाते हैं चीज़ों के लिए, तो वो लॉजिक को मैं पीएचएल को छोड़ के एनडीएस की तरफ मैं कितना तार्किक हो सकता हूँ, कितना मैं उसको तर्कपूर्वक उसको जी, जीव जीता जाऊँ, जी लूँ मैं उसको, मेरे हिसाब से मैं उसको हाँ, तो वो वो एक मेरा एक दूसरा मैंने एक्शन पॉइंट निकाला है मेरे लिए। और विनू अंकल मांसाहारी नहीं है तो आप बने रहिए, मेरे को उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है और शायद किसी को भी नहीं होना चाहिए। और भैया आप सबकी ओर से सबको बहुत कृतज्ञता, वर्ड भी जैसे बताया बहुत कम है जी।
हेलो हेलो, मैं राकेश नागरेचा, Palitana सांदीपनि विद्यालय से। तो जब पहली शिविर हुई थी तो मैं और संजय भाई डिस्कस कर रहे थे, अभी शुरू नहीं हुई थी तब, कि भैया विनू भाई कह रहे थे कि आठ घंटे सिर्फ लेक्चर। हमने कहा क्या करना क्या है, हमें पता नहीं था पूरा रोड मैप क्या होता है ये Jeevan Vidya Shivir का। तो विनू भाई कह रहे, मैंने विनू भाई से पूछा कि करना क्या है उसमें, तो वो कह रहे कि आठ कर ले, आठ घंटे लेक्चर होगा, सब क्वेश्चंस करेंगे। तो मैंने और संजय भाई ने कहा कि कोई भी मनुष्य की जो क्षमता होती है सुनने की वो 45 मिनट्स की होती है, तो आप चार घंटे <laughs> कैसे बैठ पाएँगे, तो आठ घंटे कैसे हो पाएगा। लेकिन जब हमने यहाँ देखा, वो वातावरण देखा, हम कई संप्रदाय में जा चुके हैं, कई जगह पे मेडिटेशन की कई शिविरें अटेंड की हुई है, लेकिन हम अभी एक मंथ पहले सारी लैंग्वेज पे स्टडी कर रहे थे। तो हमारे हिंदू शास्त्र में चार लैंग्वेज होती है, अ, उसमें परा जो अस्तित्व की लैंग्वेज कहते हैं उसे। तो मेरे वाइफ भी आए थे, अभी सात दिन आए थे, आज नहीं है। तो वो कहते कि आप मेरी बाजू में आकर आप सो जाते हैं, आप करते क्या है? तो मैंने कहा यहाँ वातावरण ही इतना डिवाइन है, मैं संजय भाई तो बाहर ही बैठते हैं, वहां से सुनते हैं। वो बोलते हैं कि मुझे तो ऐसा हो जाता है कि यहाँ जैसे ही आते हैं तो मेरी आंखें बंद हो जाती है और ऐसा लगना पूरा एनर्जी का फ्लो शुरू हो जाता है। तो ऐसा लगता है कि ये परा की लैंग्वेज है, अस्तित्व की लैंग्वेज है, वो फील हो रही थी। तो स-, बाकी लोगों को लगता है कि ये क्या आके सो जाता है, लेकिन मैं सोते सोते सुनता हूँ, जितना भी मैं सुन सका तो बहुत अच्छा फील हुआ। और जो एक परा की लैंग्वेज थी वो फील होती है, जैसे हम बांसुरी है और वो जो सुनाना चाहता है वो अपने फ्लो में सुना देता है। तो सो भैया के माध्यम से वो अस्तित्व पूरा बह रहा था, वो फील हो रहा था। तो ऐसी फीलिंग मुझे हुई है, हमारे दोस्तों को भी हुई। और एक बात मैं कि इतने सारे लोग और आठ नौ दिन और आठ घंटे सुना और एक भी समस्या नहीं, ये तो कोई अस्तित्व ही करता तो ही हो सकता है, वरना नहीं हो सकता है। वरना कुछ तो कुछ तो थोड़े थोड़े तो क्वेश्चन आने ही चाहिए। और <laughs> हाँ, कंडीशनिंग ऐसी है तो वो फील हो रहा है, अभी भी मुझे अंदर कुछ पिघल रहा है भीतर से। और एक बात मैंने और सीखी सो भैया कि हमारे पास ज्ञान कितना भी हो, बहुत पड़ा है, बहुत सारा पड़ा है, लेकिन अगर आपके आचरण में नहीं है तो ये कुछ काम का नहीं है ज्ञान। आपके भीतर चाहे कुछ आप कितना भी पढ़ लो, कितने भी संप्रदाय को पढ़ लो, लेकिन आपके अगर आचरण में नहीं आता है तो वो ज्ञान कुछ काम का ही नहीं है। आप चाहे कितने मेडिटेशन कर लो, कितने संप्रदाय को पढ़ लो, कुछ भी कर लो, लेकिन अगर आपके आचरण में नहीं दिख रहा है तो ये कुछ काम का नहीं है। तो ये बात भी हमने सीखी। सभी लोग इतने, ये भावावरण ऐसा पैदा हुआ है यार, मुझे तो अभी भी फील रहा है, हार्ट कुछ हो रहा है, जैसे कोई जाता है अपने प्रेमी जन को जाता है तो क्या होता है, ऐसा हो रहा है अभी। कल विनू भाई डालिया गए तो फिर मुझे ऐसा लगा कि ये क्या हो रहा है भाई, मैं उसे छोड़ने गया था तो हो रहा है कि ये क्या हो रहा है भाई, ये पूरा प्रेम का वातावरण बन रहा है। मैंने कहा ऐसा तो होता ही नहीं, आंसू आ गए आंख में कि भाई ये सारा चलता, जैसे संगम शरणम गच्छामि बोलते हैं, बुद्ध ने कहा था कि संगम शरणम गच्छामि, तो पूरा जो ये संघ है वो जब ये अभी ये सब लोग जा रहे हैं तो मैं चाहता हूं कि फिर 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 मिलते रहे और ऐसी ही यात्रा चलती रहे। तो ये पूरा प्रेम का वातावरण मैं दिख रहा हूं, मुझे फील हो रहा है अभी। So thank you so much, thank you, thank you so much.
इस बार का शिविर कुछ अलग था। आ, पहले जो परिचय शिविर थे वो परिचय शिविर से इसकी गहराई काफ़ी डीप तक महसूस हुई है और समझ के तौर पर मुझे महसूस हुआ कि अब जो बाबा जी ने दर्शन दिया है उस दर्शन की गहराई कहीं पर महसूस हो रही है और कहीं पर एक संकल्प भी बन रहा है। और जैसे सोमैया ने भी कहा कि 2021 का वर्ष जो है वो अध्ययन करना है और आर पार ही होना है, तो कहीं ना कहीं एक मानसिकता बन रही है और संकल्प हो रहा है कि ज़रूर लेना है। मैं समझता हूँ मैंने करीबन 5-6 शिविर किए, लेकिन इस शिविर की गहराई एक अलग ही ढंग से छू गई है और काफ़ी समझ के तौर के ऊपर जो है ये शिविर मेरे लिए पर्सनली बहुत ही अच्छा हुआ। इवन विजय ने भी ये शिविर को महसूस किया कि ये शिविर के अंदर काफ़ी गहराई थी और हमें इससे खूब लाभ मिला। मैं बा, बाबा जी के को के प्रति भी कृतज्ञ हूँ जिन्होंने ये दर्शन मानव जात को दिया है और ख़ास करके सोम भैया, सुरेश भैया, पूरी टीम, उनके प्रति बहुत कृतज्ञता व्यक्त करता हूँ कि उन्होंने हमें जो अद्भुत इस दर्शन की गहराई से महसूस कराई है, उसके लिए हम आपके सामने नतमस्तक हैं। धन्यवाद।
तो मैं शेयर करना चाहूँगा अब मेरा एक्सपीरियंस। तो मेरी जो फर्स्ट परिचय शिविर थी 2019 में, सोम भैया की थी निकोरा में। तो उसके बाद कॉलेज स्टार्ट हुई तो सब छूट गया। तो ऐसा नहीं है कि मैं आदर्श हूँ, मतलब ये लोगों को ऐसा लगता है कि मैं आदर्श हूँ जो ऑनलाइन सुन रहे हैं कि मतलब मेरे व्यवहार से कि मैं ये अंडरस्टैंड कर रहा हूँ। तो मैंने भी ये सब बाहर का मतलब मूवीज़ देखी है, सब किया है, तो मतलब आदर्श नहीं हूँ मैं। ये चेंज इवेंचुअली आया है, ये मतलब ऐसे मैं चेंज नहीं हुआ, वो वो ऑटोमेटिक हुआ है। तो मैं दर्शन पटेल हूँ, विसनगर से, बीस साल का हूँ, कॉलेज में हूँ, second year civil engineering. So मेरी जो जर्नी हुई वो एक घटना से शुरू हुई 2020 में, फैमिली में एक इश्यू हो गया मेरा। तो उसके बाद से एक जर्नी स्टार्ट हो गई कि यार ऐसा कैसे हो गया। तो उसके बाद से चेंज हुआ मेरा कि फिजिकल, ये जैसे ये विद्या को पढ़ने लगा, थोड़ा अंडरस्टैंडिंग बनने लगी, तब से फिजिकल जो गलती हुई थी कोई भी रिलेशन में कि कोई भी एक्शन किसी ने भी लिया तो इसका इंटेंशन तो थॉट में भी नहीं आता था, उसका रिएक्शन ही होता था। तो अब ऐसा हो रहा है कि कोई भी एक्शन ले रहा है तो उसका इंटेंशन एक एक सेकंड रुकता हूँ, अपने आप को इंटेंशन देख पाता हूँ और फिर इंटेंशन के मैं अपने एक्शन में ला पाता हूँ। क्या इन, उनके इंटेंशन के प्रति मैं एक्शन लेता हूँ, ना कि उनके एक्शन के प्रति मैं रिएक्शन देता हूँ। और हाँ, ये मेन उपलब्धि है मेरे में कि मनोरंजन वो सब मैंने बहुत किया, तो अब लिटरली बहुत किया, अब बहुत कम हो गया है कि पहले मानसिक गरीब कि आपने जो बताया कि जो रिलेशन है जो मित्र मित्र का और भाई भाई का, तो भाई होता है, और जो मेल फीमेल है जो सेम एज ग्रुप में है, जो plus ten plus ten minus ten years में, तो उसमें मतलब बहुत संतोष मिला कि यार ये ऐसा सच्ची में होता है। क्योंकि हम कॉलेज में होते, डेली लाइफ जीते होते, तो कुछ भी ऐसा थॉट होता है कि मैं कोई एक्शन करूंगा तो उसके बारे में सामने वाला सोचेगा कि मैंने किस इंटेंशन से किया है। सो, इतना सारा मानसिक वो भार रहता है कि, कि कैसे मतलब कितना सारा सोचना पड़ता है कोई एक्शन करे तो भी। तो वो एक मेरे लिए बहुत बड़ा टेक अवे है। सो, फिर 2021 अध्ययन वर्ष है, वो तो आपने बोल ही दिया है, वो करना ही है। और आपने जो क्लैरिटी की, मुझे ये था कि मुझे I want to understand this content, so एक ऐसा था कि कैसे करे, तो आपने जो क्लैरिटी कर दी कि साक्षात्कार से, बोध से, संकल्प से, अनुभव से प्रमाणिक होने की जर्नी कैसी होगी और how to open the doors of साक्षात्कार, की ऊर्जा का अंतर नियोजन होगा और श्रवण और मनन होगा तभी आप कर पाओगे। तो उसके लिए thank you भैया। और, <laughs> और अस्तित्व पे विश्वास रखने की बात की और ये बोला कि अस्तित्व पे विश्वास रखो, जो भी घटना आएगी वो मेरे जागृति क्रम में मदद ही करेगी। That is very big take away for me. और मैं अपनी फैमिली को और फ्रेंड्स को सबको thank you कहना चाहूँगा कि मेरी जो जर्नी स्टार्ट हुई उसमें मुझे हेल्प कर रहे हैं। Thank you.
Hello, नमस्कार। मैं, मेरा नाम ओम है, दिल्ली से हूँ मैं। और मैं जीवन विद्या परिचय से पिछले एक साल से जुड़ा हूँ। 2019 में सोम भाई के मैंने काफ़ी तरह के वीडियो देखे थे। तो वो जब मैं वीडियो देखता था ना, तो वो सच्चाई समझ में आती थी, हाँ यार जो सोम भाई कह रहे वो बात में तो दम है। तो फिर मैं ये सोचता था यार इतने बड़े बड़े सेलिब्रिटी हैं वो कैसे गलत हो सकते हैं, पूरी दुनिया आज उसी को फॉलो कर रही है, फॉलो फॉलोवर इतनी मतलब इंस्टाग्राम फेसबुक पे मतलब उसको इतना बढ़ावा दिया जा रहा है, तो फिर ये ना कहीं ना कहीं कुछ गलत हो सकता। ये सोम भाई वाली बात मुझे सही नहीं लगी। लेकिन फिर मैंने बहुत सारे आपके छोटे छोटे क्लिप देखे और भी बहुत तरह का वीडियो देखा, तो मुझे लगा नहीं यार बात तो सच है। और फिर जब मैंने वीडियो देखा ना, परिचय से भी मैंने दो किया वीडियो से, तो मैं उससे इतना प्रभावित हो गया कि मैं तो एक हफ्ते तक तो बस अस्तित्व सह अस्तित्व, अस्तित्व सह अस्तित्व, कुछ भी होता था, कुछ भी करता था, अस्तित्व दिख रहा है, अस्तित्व। तो मैंने सोचा कि मैं वीडियो से इतना प्रभावित हो सकता हूँ, अगर मान के चलो मैं लाइव कर लिया तो न जाने कितना प्रभावित हो जाऊँगा। तो इसके लिए मैं आठ दिन यहाँ पे आया, तो ये मेरे लिए सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि इस उम्र में मैंने इस चीज़ को समझ लिया, तो आने वाली पीढ़ी के लिए काफ़ी सुख सुखदायक रहेगा ये। और फिर मेरा जो दो प्रश्न था, मैंने शुरुआत में पूछा था कि ये जिस तरह से लोग मोटिवेट करने के लिए कहते हैं कि लोग क्या सोचेंगे, ये भी हम सोचेंगे तो लोग क्या सोचेंगे, तो इसमें मुझे ये बार कंफ्यूजन था कि आखिर सच मतलब इसमें कौन सच है, कौन सही है, कि सामने वाला सही है या मैं सही हूँ। तो वो वो भी पता चला कि न्याय धर्म सत्य की दृष्टि से जो चीज़ हम कर रहे हैं तो उस छत्र छाया में ही वो चीज़ सही है। जैसे कि आपने, अब मैं बांसुरी बजाता हूँ तो मुझे था कि यार मुझे ना फ्लूट फ्लूट प्लेयर बनना है, मुझे बांसुरी बजाना है। तो फिर फिर पापा मुझे कभी समझाते कि देख भाई फ्लूट बजाना तेरा करियर नहीं हो सकता, वो चीज़ नहीं। तो मुझे बहुत गुस्सा आता था, ऐसा क्यों कह रहे हैं। लेकिन फिर पता चला कि वो ठीक है, वो हमको कुछ क्षणिक भर के लिए अच्छा लगता है और उससे कोई निरंतर सुख नहीं मिलता। इसके लिए मैं जो कुछ भी अभी कार्य व्यवहार करता हूँ तो वो मैं जो कुछ भी कर रहा हूँ तो वो न्याय धर्म की दृष्टि में ही रहे, उसे बाहर ना जाए, इसका मैं ध्यान रखूंगा। और दूसरा मैंने प्रश्न किया था कि शादी क्यों, तो शादी क्यों को मतलब बहुत नेगेटिव मेरा नहीं था, लेकिन फिर भी ये सोचता था कि आखिर फिर शादी क्यों होता है, जब एक परस्परता एक दूसरे पे हम अपना सुखी उस पे थोप देते हैं, वो सुखी हमारे पे, एक दूसरे के गले लटकना है तो शादी क्यों होता। लेकिन फिर बाद में यहाँ पे पता चला कि मैंने ये सोचा था कि ये आहार, ये चार क्रियाएं जो बताई थी हमने, अ, क्या था आहार, हाँ आहार निद्रा भय प्रजनन, तो मुझे लगा कि यही मतलब है। तो मेरे को तो सोचने में मैं बोर हो गया, यार इतना ही करूंगा तो इसमें क्या काम चलेगा मेरा। लेकिन जब आपने उस दिन पति पत्नी की जितनी भी क्लैरिटी समझाई कि ये इतना, ये आहार निद्रा भय प्रजनन तो ठीक है, लेकिन इससे बड़ा कोई एक हमको होमवर्क मिल गया, तो वो क्लास वर्क में तो मैंने लिख लिया है, अब उसको अब आने वाले होमवर्क में उसको करूंगा, वो होमवर्क कंप्लीट करना है मेरे को। और बस इसके लिए, और सोम भैया आपका तो बहुत बहुत धन्यवाद कि इस उम्र में मेरे को ये चीज़ की क्लैरिटी हो गई, तो मैं आने वाले अब कि कोई छोटे बच्चों को मैं ये चीज़ की समझ दे पाऊंगा कि आखिर क्या होता है जीवन विद्या। तो धन्यवाद।
सभी को नमस्कार। मैं जीवन विद्या समझने से पहले कई छः सात साल से पाठक जी के संपर्क से मैं अहमदाबाद से हूँ, भरत सुथार हूँ। वैसे इंडस्ट्रियल कंस्ट्रक्शन मेरा बिजनेस है और आर्किटेक्चर की दो फर्में हैं अच्छी तरह, और हम फर्नीचर बनाते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं। लोग नॉर्मली चाइना से फर्नीचर लाते हैं, हम इटाली भेजते हैं। तो अच्छा है ऊपर वाले की कृपा से। <laughs> तो ये बस एक ही क्लिक हुआ। अंजू दीदी ने मेरे को बताया कि एक जगह है जहां आप एक जगह आके देखो, और मैं पाठक जी के वहां चला गया। उसके बाद में मेरे को कहीं नहीं जाना पड़ा। ब्रह्मा कुमारी का डोम मैंने बनाया पीस हॉल का, तब भी प्रकाशमणि दीदी मेरे पीछे पड़ी थी कि भाई आप ये लड़की को मेरे को समर्पित कर दो, जिग्ना को। तो मैंने जाना भी बंद कर दिया था। ऐसा मैं एकदम जिद्दी भी था और मेरे कॉन्सेप्ट ये रहते कि मैं जो सोचता हूँ वही सही है, मैं किसी की बात सुनता नहीं था। तो मैं कहीं इन्वॉल्व नहीं हो सकता, कहीं डिजोल्व भी नहीं हो सकता था। यह पूरा मेल्ट हो गया हूँ। अब मैं एक बात बताऊं कि भैया की शिविर मैंने उपवन में एक ही दिन की, राधे उपवन में, मैं डाकोर से मैं और मिसिस आ रहे थे। मैंने सोचा ये चलो ना, ये लोग बोलते हैं तो देखते तो आए। वहां एक ही बात मिली मेरे को, एक ही दिन में एक ही सेंटेंस मैंने पकड़ लिया कि कोई जानबूझकर गलती करना नहीं चाहता है, उससे भाव अपने अभाव के समझ समझ के अभाव में गलती हो जाती है। ये बात मैंने अपने बिजनेस में अप्लाई की। उसके बाद में मेरा भांजा मेरा साइट सब देखता है, चीफ इंजीनियर है, तो वो हर टाइम गलती करता था। थोड़ा काम रूटीन पे आए तब वो अपने लेबर कॉन्ट्रैक्टर या पीस कॉन्ट्रैक्टर जो भी होते हैं उनसे से मिल जाता था, उनसे गलती करता था और मेरा धंधा चौपट हो जाता था। उसको मैंने प्यार से समझाया, उसको लाइन पे वो अपने आप आ गया। अभी निमराना मेरी साइट है जापानीज कंपनी का, मेरे को दिखना ही नहीं पड़ता है वो ऐसे उसने पर। दूसरी बात कि एक इनके वीडियो वगैरह देख के मेरे को ये लगा कि मैं ऐसा क्यों पजेसिव हूँ। वो सब सुनते सुनते मेरा लड़का कनाडा सेटल हो गया, वो टाटा सन्स में चीफ इंजीनियर था। बहू एम एल फार्मा में लेक्चरर थी, उसने पार्ट टाइम निरमा में लेक्चर करने जाती थी, वो पीएचडी है एम फार्म। उन्होंने एक ही दिन डिसीजन ले लिया सुबह सात बजे आके कि अब देखो तो सही उसका बच्चा होगा, उसको सिटीजनशिप हो जाएगी, तो हम कनाडा जाना चाहते हैं। मैं उसका अपोज करता था और वो मेरे सामने मेरे फैमिली में कोई नहीं बोलता है क्योंकि मैं गुस्सेल हूँ। अभी मैं इतना अंतर्मुखी हो गया हूँ, मैं बोलता ही नहीं हूँ, कम से कम बोलता हूँ। वो ये अध्ययन का ही थोड़ा प्रभाव है, वरना मेरा गुस्सा तो 68 में मेरा टेम्परेचर 98 के ऊपर ही रहता था। मेरी अभी 68 एज है। अब वो लड़के को आके बोला तो मैंने बोला कि जो तेरे को ठीक लगे वो कर। वो इमीडिएट दोपहर की फ्लाइट से वापस दिल्ली गया, शापूरजी पालनजी में जाके रिजाइन कर दिया।
एक तारीख, ये सात तारीख को हुआ और पंद्रह तारीख को वो लोग उड़ भी गए और वहाँ उनका कोई तय नहीं था कि कहाँ जाएंगे, क्या करेंगे। होटल में जाएंगे, वहाँ रजिस्ट्रेशन करवाएंगे बर्थ के लिए और अपना बच्चा वहाँ बर्थ हो जाएगा, उसके बाद वापस आएंगे। पर मैंने ये देखा कि फॉरेन जाने के बाद में कोई वहाँ की सुख सुविधा इतनी है, मैं वो हर साल यहाँ ठंडी में आता है, हम गर्मियों में वहाँ जाते हैं। पर उससे ये हुआ, मैं दो साल टोटल डिप्रेशन में रहा कि मेरी बात यहाँ नहीं चली मेरे संतानों के आगे। जीवन विद्या से मैंने ये सीखा कि भाई उनकी लाइफ भी वही है, उसको जो क्यों मैं उसको बार बार कोसता रहूँ, अपने आप में कोसता रहूँ। अब मैं खुश हूँ, हर दिन सुबह जैसे वो अहमदाबाद में था या कहीं, हम हफ्ते में एक आध दो दिन ही मिलते थे। ऊपर वो बेडरूम में, हम नीचे के बेडरूम में, उनका टीवी अलग, मेरा टीवी अलग, कोई फर्क नहीं पड़ता, उसकी गाड़ी अलग, वो आता जाता है, वो कॉलेज गई, हम बहू से भी लंबी बात नहीं करते थे। अब ऐसा है कि 10-15 मिनट हर रोज डेली सुबह उसे कुछ छोड़ने से ज्यादा मिलता है, ये मैंने पाया। अब मैं हर बात को एनालिसिस करता हूं कि मैंने ये क्या किया, ये क्यों किया और अब मुझे क्या करना चाहिए। उससे मेरे को अपने लाइफ की क्लैरिटी मिलती है। मैं वैसे नॉर्मली बोलना ही अवॉइड करना चालू कर दिया कि भाई अपन बोलते हैं कोई कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है, कम से कम बोलो और ज़्यादा से ज़्यादा इम्प्लीमेंटेशन करो। उसी वजह से मेरी लाइफ इतनी स्ट्रीम लाइन हो गई। मेरे आप सब जानते हैं, दो शिविर में यहाँ आ गए जिग्ना। जिग्ना का भी जो प्रॉब्लम था तो मैं ये सोचता मैं ये कर दूं, मेरा बिजनेस है, ज़्यादातर यूपी बिहार वाले मेरे लेबर्स होते हैं। मैं अगर किसी को पाँच दस हज़ार दे दूँ तो इन लोज वालों के हाथ पैर तोड़ देंगे। पर मेरे को ये समझ में आया कि मैं कोई गलत स्टेप नहीं उठाऊंगा, ऊंची आवाज़ में बात भी नहीं करूंगा। अभी ये स्थिति आ गई चार साल के बाद में कि उनको झुकना पड़ा। अब जिग्ना बोलती है कि नहीं, मेरी अपनी लाइफ बहुत सही है, बच्चे आते रहेंगे, मुझे अब फिर से गुलामी का जंजाल में नहीं पड़ना है। तो उसकी भी क्लैरिटी ये यहाँ से ही आई है। मैंने ये लॉकडाउन के अंदर मेरे स्टाफ को बोला, मेरे पार्टनर्स साइट वालों को, भाई ये लॉकडाउन में अपना आधा सैलरी सामने से दे दो। उनको पहुंचाया आधा सैलरी। वो उनके चेहरे पर जो तेज आया, जो ओजस आई, तो <clears throat> हमारे स्टाफ, हमारा जो वर्किंग पार्टनर है उमेश पटेल, मेरा भांजा, उन सब ने डिसीजन लिया कि अपन पूरी सैलरी दे रहे हो। जैसे आज इस साल अपना कोई आउटपुट हुआ ही नहीं है, पूरी साल बंद रही है, तो हम क्यों नहीं देवे। मैं बोला दे दो। फिर हमने सोचा कि चलो अब काम चालू होने वाला है। हम नॉर्मली क्या है कि इस south Gujarat, south Rajasthan means Gujarat, उत्तर गुजरात से अड़े हुए बांसवाड़ा, ये दाहोद, गोधरा, वहाँ के लेबर फोर्स हमारे परमानेंट आज से तीस साल से हैं।
तो नॉर्मली जब होली आती है, होली के बाद में हम गाड़ी लेके जाते हैं, उनके घर जाते हैं, कुछ गिफ्ट देते हैं। इस टाइम ये हुआ लॉकडाउन के बाद में जब नीमराना का साइट चालू हुई तो मैंने बोला कि भाई एक जीप लो बड़ी बोलेरो, उसमें कुछ ऐसी आइटम आइटम रखो जो उनके जीवन जरूरियात की चीज़ें हो, वो वहाँ दे के आओ, उनको इनवाइट करके आओ, अपना आप साइट चालू हुई है। मुझे नहीं बोलना पड़ा, मेरे स्टाफ, मेरे जो मैनेजर और इंजीनियर वगैरह है, उन्होंने जाके हर एक के घर में एक हज़ार एक रुपया दिया कि भाई ये लॉकडाउन में आपने जो सर्वाइव किया है उसके लिए हमारी ओर से पुरस्कार है। इसका रिफ्लेक्शन ये आया कि अभी चार दिन पहले ही एक तारीख को, अरे हाँ एक से सात में सैलरी देते हैं, तो पाँच तारीख को जब सैलरी दिया, नॉर्मली क्या होता है कि दिवाली होली से एक हफ्ते पहले मीन बीस तारीख को, अभी अट्ठाईस को, हाँ अट्ठाईस को वो होली है समझ लो, तो बीस तारीख को लोग लेबर घर चली जाती है। लेबर ने बोल दिया कि इस टाइम हम घर नहीं जाएंगे, होली यहीं मनाएंगे, हमको वहां जाके भी क्या करना है, यहाँ ही होली मनाएंगे और काम करेंगे। तो कुछ देने से ज़्यादा मिलता है, ऐसा मेरा यहाँ से विश्वास हुआ है। और जीने का जो है, मैं भी अब ये कि मैं ये बार बार अब ये सोचना लगा, मैं गलती करता ही हूँ, पर गलती करना मेरा स्वभाव में नहीं है। मैं जो भी करता हूँ गलती से हो जाती है, मेरे असमझ से हो जाती है, तो मुझे आगे ये गलती रिपीट नहीं करनी है और उसका बहुत प्रभाव अपने जीवन पे पड़ता है। मैं आपका बहुत आभारी हूँ। नमस्कार।
अम, पहले जब हाँ आ, आ, मेरा नाम अर्चना है, मैं अहमदाबाद से हूँ। जब आ, जब छोटे से बड़े होते हुए तो एक क्वेश्चन है ना, क्वेश्चन यानी कि हमेशा ऐसा लगता था कि भगवान ने हमने भगवान ने हमको पैदा किया और ऐसे ही छोड़ दिया, क्योंकि वो इतने हमारा घर तो I am अभी लगता I mean इतना अच्छा है तभी भी आजू बाजू वाले में अगर घर में भी कुछ होता है तो ऐसा लगता था कि भाई क्या कर रहे हैं, भगवान ने तो हमारे सामने ध्यान ही नहीं दिया। तो वो इतना अंदर से कभी-कभी ये होता था कि है क्या, लेकिन एट द सेम टाइम जो भगवान के ईश्वर के बारे में जो बोला गया था हमको, तो उससे ये भी बहुत स्ट्रॉन्ग फीलिंग थी कि भाई ये तो जीवन नहीं है, या तो जो माँ बाप का बच्चों के साथ संबंध, या तो हर एक संबंध, ये जीना दुख हो, हो आई मीन क्या जो जीवन है वो दुख भरा हो ही नहीं सकता, जो ईश्वर को जितना भी हमने समझा था, क्योंकि वो जो मम्मी करती थी उससे अग्री नहीं थे। मम्मी बोलती थी कि जैसे छोटे थे तो कर लेते थे, लेकिन कभी भी दिल से कभी भी नहीं किया। तो लेकिन वो ईश्वर ऐसा हो ही नहीं सकता, वो भी बहुत एक स्ट्रॉन्ग फीलिंग थी। तो वो यहाँ पे आके एकदम ऐसा क्लियर हो गया कि हमने कितना समझा ही नहीं। आ, और दूसरा ये है कि मैंने अपनी तरफ से बहुत ढूंढने की ट्राई किया, लेकिन या तो ईश्वर का स्वरूप जो जैसे बताते थे, जैसे कि आ, क्या वेद में भी जो लिखा है तो उसमें जिस तरह से चित्रण होता था, या तो हम किसी संस्थान में गए उन्होंने जिस तरह से भगवान बताया, तो वो कभी लगा ही नहीं कि ऐसे हो सकता है। तो लेकिन यहाँ पे आके लगता है कि नहीं यही है। तो सारे जैसे कि प्रश्न है सारा ये वो सारा ठहर गया है। और अभी ऐसा लगता है कि
एक समय ऐसा था जीवन में कि जनरली मैं ज़्यादा रोता था। वैसे
नहीं, उनकी बात सही है, क्योंकि मेरा मैं नहीं रोती, मैं नहीं रोती हूँ जनरली।
मैं तो अर्चना को मुझे लगता है बहुत ज़्यादा स्ट्रांग मानता हूँ और अभी भी मानता हूँ। मुझे लगता है मेरी नैया वही पार कराने वाली है। मैं आई थिंक थोड़ा बहुत सोम जी को वही थोड़ा सिग्नल दे रहा था शाम को कल। तो वैसे विनू भाई तुरंत ही सिग्नल देंगे तो मैं लंबी बात नहीं करूंगा, लेकिन दो एग्जाम्पल दे देता हूं।
विनू भाई मेरे ऊपर खूब ज़्यादा ध्यान देते हैं और वो मुझे अच्छा भी लगता है, क्योंकि आ, मेरा पता नहीं नाता ऐसा है, मैं कल सुरेश भाई को बोल रहा था, मैं एक ही भगवान में मानता हूँ जो है हनुमान। तो शादी भी उसने करवाई ऐसा लगता है। काली चौदस के दिन सौ से ज़्यादा हनुमान चालीसा, इक्यावन हनुमान चालीसा बैठ के बैंगलोर में भी वही किया और उसके बाद शादी हुई। वो तो एक फिल्मी और इंटरेस्टिंग स्टोरी है, कभी मौका मिलेगा तो बात करेंगे। लेकिन दो चीज़ बताना चाहता हूँ। मेरी जो कंडीशनिंग इतनी गहरी है अभी भी, एक कंडीशनिंग बताना चाहूँगा, मैं बहुत ही भूखा हूँ, इतना भूखा हूँ जैसे शेर शिकार के लिए भूखा होता है, मैं इतना भूखा हूँ अप्रिसिएशन के लिए, इतना भूखा हूँ, मतलब इतनी गहरी भूख है कि अगर मेरी तबीयत खराब हो, मतलब मैं बेड रिडन हूँ फॉर एग्जाम्पल IT के काम के हिसाब से, लेकिन अगर मुझे कोई अप्रिशिएट करता है तो मैं घोड़े की तरह दौड़ सकता हूँ, इतना भूखा हूँ मैं। और ये भूख कहाँ से आई है, वो इस बार जब मैं मेरी मम्मी के साथ रहा ज़्यादा, पिताजी रहे नहीं तीन साल पहले, उसके बाद विपश्यना और ये सब हुआ, तो उस टाइम पे मुझे ऐसा लगा कि मेरी इतनी गहरी कंडीशनिंग क्यों है। तो मैं तो मैंने बोला ना कि बोलना ही बंद कर दिया है बीवी के साथ। मैं तो जनरली 11 से 9 दुकान चालू, और अर्चना को जब भी टाइम मिले तो ईयरफोन घुसे हुए हैं कान में, और तो कुछ काम ही नहीं है, मतलब पॉटी जा रही है, खाना बना रही है, वो कर रही है, खाली ईयरफोन चालू, इतना उसने सुना है, मैंने कम सुना है। तो बस ये बताना चाहता हूँ, इतनी गहरी कंडीशनिंग, वो गहरी कंडीशनिंग मुझे समझ में आ रही है क्यों है। काफी मुझे लगता है 25% जितनी कम हुई होगी अभी, क्योंकि थोड़ा मेजरमेंट ज़्यादा अच्छा है मेरा। और दूसरा है परफेक्शनिस्ट, जो मैं कल सोम जी को बोल रहा हूँ, मैं बहुत ज़्यादा परफेक्शनिस्ट हूँ, और इतना ज़्यादा कि कई बार 80-20 का जो रेशियो होता है उसमें जो 20% टाइम स्पेंड करने के लिए हम जो चीज़ को परफेक्ट बनाते हैं उसमें हम 80% टाइम एफर्ट कर लेते हैं, इतना ज़्यादा। मेरी खुद की ट्रांसक्रिप्ट मैंने बनाई है, उसके बाद दूसरे दिन खड़ा ही नहीं हो पाया था, जो जनरली आजकल लोग यूनिवर्सिटी के बाहर ऐसे ही बनवा लेते हैं। दूसरी चीज मैं जस्ट बताना चाहूंगा कि ऐसी कई घटनाएं बनी हैं, तो एक चीज मेरी बहुत स्ट्रांग हो गई है कि जितनी भी खराब घटनाएं बनेंगी, जिसको हम खराब मानते हैं, मैं उसको खराब लेके चल रहा हूं, या घटनाएं बन रही हैं ऐसे लेके चलेंगे तो मुझे लगता है उससे ज्यादा, उससे ज्यादा राहत मिलेगी जीवन में, जीवन नहीं बोलना चाहिए, जिंदगी में। तो मैं अभी ज्यादा मांग रहा हूं कि ज्यादा घटनाएं बने। तो एक छोटी सी घटना कल की जो बनी, अर्चना की तबीयत अच्छी नहीं थी तो काफ़ी लोगों को थोड़ा बहुत मालूम है, तो कल मैं फ्रूट लेने गया था, तो उसके बाद स्वाभाविक है छुट्टे लेना वो भारत में सबसे बड़ी समस्या है, राइट। कहीं से भी हम छुट्टे लेने जाए तो मिलते नहीं। तो मैं सात दुकान पे गया, एटलीस्ट सेवन शॉप्स में मैं घूमा सौ के सौ के छुट्टे लेने के लिए। लेकिन मेहता डेयरी है Palitana में, तो वहां पे जब मैं उसकी दुकान पे चढ़ रहा था, वो बंदा पचास की नोट और दस के पांच नोट वो मेरे लिए गिन रहा था। तो मैंने कहा બાપુ આપો ને સોના છૂટા, તો હું તમારી માટે જ ગણતો હતો। મેં જોયું કે તમે છ સાત દુકાને ગોતતા હતા। तो मुझे फिर से वो रियलाइज हुआ कि मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं है, लेकिन वो चीज तो काफी क्लियर हो गई है। सुरेश भाई का तो मैंने I think दो तीन बार बोला है कि मेरा सबसे बड़ा इश्यू ये है कि मैं जॉब के साथ जो पैशन है वो पैशन को जो कंटिन्यू करना चाहता हूं, उसमें सबसे बड़ा क्वेश्चन ये हो जाता है कि मैं पैसे कितने लूं वीकेंड को अगर मुझे कुछ काम करना है तो। पे फ्रॉम हार्ट, ये लॉजिक तो आ ही गया है। तो मैंने दो तीन लोगों को तो बोल दिया है ऑलरेडी पे फ्रॉम हार्ट, तो वो लोग वेट ही कर रहे हैं। अभी मैं देख रहा हूं दो तीन दिन से पुश कर रहे हैं, मुझे मैसेज कर रहे हैं कि मुझे बताओ, उनको कुछ चाहिए, चीज चाहिए। तो मैंने बोला मैं संडे शाम को बताता हूं। तो बस यही है। बट uh, मुझे ऐसा लगता है कि अगेन uh, मैं कुछ ज्यादा बोलना नहीं चाहता हूं, चीजें तो काफी हैं कहने लायक, लेकिन uh, आप सब लोग चेक करेंगे मुझे कि कैसा चल रहा है। तो हम एक से आठ जून के बीच में तो मिलेंगे ही और बाकी तो मिलते रहेंगे। और बस ये कहना चाहता हूं कि रोना कई बार आता है, लेकिन मैं कंट्रोल कर लेता हूं। तो कई बार आ जाता है मेरे रोंगटे खड़े होना और रोना। तो आगीवाल जी ने बोले, फिर अभी भरत भाई बोले, उससे पहले I think मैं भूल गया, I think दो तीन लोग और बोले थे, तब भी ऐसा फील हो रहा था। और करते हैं और यात्रा अच्छा ही होगा सब कुछ।
तो आखिर में तो वही बोलना था कि अभी करना है तो यही करना है, उसमें अभी कोई डाउट नहीं है।
मेरा मेरा नाम कौशिक मेहता है, मैं भुज से हूँ। सजीव खेती की ट्रेनिंग के लिए मनोज भाई के उधर गए थे हम, तो 2012 से मेरे को पता चला कि ऐसे कोई नागराज जी बाबा है और सोम भाई का वीडियो थोड़ा बताया था उधर हमको, शैलेंद्र भाई करके है वो। तो 2012 से <clears throat> मेरे को शिविर करने की इच्छा थी, लेकिन किधर भी कुछ बंदोबस्त नहीं होता था, ऑफिस में से छुट्टी नहीं मिलती थी, कभी पैसे इतने नहीं होते थे कि हापुड़ जाए या छत्तीसगढ़ जाए, तो बहुत टेंशन होता था कि कब होगा ये। 2012 से लेके अभी तक हुआ नहीं। तो एक दिन अचानक मैसेज आया मोबाइल में कि मांडवी में शिविर है, तो मैं इतना खुश हो गया ना कि अभी जो भी होगा मेरे को मांडवी जाना ही है। तो मैं दो तीन घंटा ऐसे नाचता रहा अकेला घर पे कि चलो अपन के लिए सोम भाई कच्छ आ गए, <laughs> अपन को जाने की जरूरत नहीं पड़ी। तो इधर शिविर में आने से पहले मैं बहुत जगह जाके आया हूँ और बहुत सारी शिविरें की है, बहुत सारे संस्था में गया हूँ, बहुत काम किया है, लेकिन इधर जो पता चला ना वो एकदम मजा आ गया। और मैं पहले डरा हुआ बहुत था, तो अभी डर मेरे को बिल्कुल निकल गया है। तो ये आठ दिन का शिविर हुआ, उसके बाद इधर का तारीख मिला था मेरे को पालीताना का, तो तभी मेरे को तीन जगह जरूर जाना था। एक मेरी बेटी का एडमिशन हुआ था तो उधर जाने का था, इधर आने का था और एक दूसरी जगह भी जाने का था। तो कि-, किधर जाऊंगा वो नक्की नहीं होता था। फिर घर पे बात किया तो बोला पहले इधर ही जाके आ, एक किया है तो दूसरा कर ले। तो ऐसे इधर आ गया। तो इधर मांडवी से ज़्यादा इधर मेरे को मज़ा आया। मांडवी में तो कुछ नया था तो पता ही नहीं चलता था, लेकिन इधर सब पता चल गया। मांडवी में जो बोला था वो भी पता चल गया और नया भी इधर बहुत पता चल गया। तो अभी मेरे को डर बिल्कुल निकल गया है। और दूसरा कि हम कितना काम कर सकते हैं वो हिम्मत बहुत बढ़ गया है कि एक आदमी दुनिया उथला सकता है, वो बात बताते हैं वो बदल इधर लगती है कि एक आदमी दुनिया बदल सकता है। नमस्कार।
तब तक शेयरिंग कर देता हूँ, तब तक आप सेटअप कर दो। आ, सबसे पहले तो सभी, सभी महानुभावों से बहुत बहुत क्षमा, सोम भैया से क्षमा, विनू भाई कहाँ गए, विनू भाई से क्षमा और सभी साथियों से क्षमा। मैं थोड़ा सा क्षमा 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 भाई, माफी वाला उत्तम क्षमा मी बाबू, उत्तम इच्छा में कारण बता देता हूँ। बचपन से हमेशा खुद को गालियां देता रहा सिर्फ एक चीज के लिए, यार तेरे इतने सवाल क्यों होते हैं।
2012-13 में मोबाइल मिला और उसमें गूगल मिला, 90% सवाल उसमें ख़त्म हो गए। अब किसी को पूछने की जरूरत नहीं रहती थी, बहुत सारे ये ऐसा क्यों होता है, ये क्या होता है, क्यों होता है। पर बाहर के सवाल तो बाकी जगहों को तो आप गूगल में खोज लोगे, लेकिन खुद को कहाँ गूगल में नहीं खोज पाओगे। तो जहाँ कहीं भी जाता था तो प्रताड़ित होता था, लेकिन देख लेता था कि भाई हाँ ये 100 रुपये दे रहे हो और 5 किलो आलू आ रहा है तो चलेगा, इतना ज्ञान मिल रहा है और कोई प्रताड़ना भी करता है थोड़ा बहुत तो सवाल का जवाब मिलना चाहिए, अगर बात होती है तो चलेगा। इतना सब सिंपल बिजनेस रहता था। जीवन विद्या में आया, आते ही पहले दिन जितने सवाल सबके जवाब। <laughs> ये सही जगह है भाई, एक ही दिन के लिए आया था, मैंने सोचा देखूंगा क्योंकि एग्जाम देके आया था तो ज्ञान नहीं चाहिए था। विनू भाई को फोन करके पहले पूछा था एग्जाम देके आया हूँ, मस्ती करने आ रहा हूँ, ज्ञान नहीं चाहिए। फिर देखा कि ये तो और भी बड़ी चीज़ है, सवालों के जवाब मिल रहे हैं। दबा के सवाल पूछे, दबा के मजा आया और बहुत कुछ सीखने को मिला। और जब मैं कुमा में था तो जाते समय सोम भैया से मैंने बोला, सोम भैया जब भी बाहर कुछ होता है तो अंदर कुछ होता है, पहले भी होता रहा होगा लेकिन अब ध्यान जाने लगा है। ये बोल रहे हैं अंदर क्या हो रहा है, ये बोल रहे हैं अंदर क्या हो रहा है। तो भैया ने कहा शुभकामनाएं, सॉफ्टवेयर एक्टिवेट हो गया है। उसके बाद यात्रा करके वापस आया तो जब भी सवाल पूछता था तो कई बार मुझे लगता था कि जैसे लास्ट के 2 दिनों में मैंने कम कर दिया, बहुत से लोग बोलते सवाल क्यों नहीं पूछ रहे, मुझे लगता है कि मेरे सवालों की वजह से बाकी लोगों को थोड़ा डिस्टर्ब हो रहा होगा। वो मेरा 1% भी पर्पज़ नहीं है भाई, वो मेरे व्यक्तिगत सवाल है। विनू भाई एक दिन मेरे को बोलते हैं, तुम इतने सवाल पूछते हो, ये नहीं चलेगा, डब्बा हो, सवाल भी डब्बा है तुम्हारे। तो मैंने कहा विनू भाई बिल्कुल डब्बा हूं, इसलिए तो सवाल डब्बा है, इसलिए यहां से जान पाऊंगा। एक दिन सोम भैया मुझे बोलते हैं रुको रुको रुको। तो मेरे अंदर मुझे इतना आनंद आया कि ये इतने बड़े बड़े प्रभावित करने वाले लोग, जिनको सोशल इन्फ्लुएंसर बोलते हैं, प्रोग्राम के इन्फ्लुएंसर, एक ऑर्गेनाइजर, एक प्रबोधक, वो जब बोल रहे हैं तो अंदर से मेरे को लग रहा है इनकी अयोग्यता के लिए क्षमा भाई, ये तो बात नहीं समझ पा रहे हैं, ये तू प्रभावित नहीं हो, क्योंकि मेरा मकसद शिविर को ब्लॉक करना नहीं है, सवालों के जवाब पाना है। लेकिन उस पूरी प्रक्रिया के अंदर व्यवस्था इनको बनाना, भाई मैं हमेशा पिछली बार, आ, सुरेश भाई साहब को बोल के गया था, वो आके कृष्णा बहुत बहुत सॉरी मेरे भाई, गले लग के बोले। मैंने कहा सॉरी नहीं है सुरेश भाई साहब, हम शादी करते हैं, 50 लोग घर के रहते हैं, 200 लोगों को 2 दिन के लिए खाना खिलाते हैं, तो ऐसा लगता है गले में आ जाती है। यहाँ मेरे जैसे 250 लोग, उनमें से नमूने मेरे जैसे जो कि अपना उस सवालों के जवाब ढूंढ रहे हैं, और उसके अंदर भी 8 दिन तक, और वो भी रोज, तो आप ये कर रहे हो व्यवस्था की वो उस दशा से बहुत मुश्किल है।
तो उस पूरी यात्रा के अंदर कहीं भी दो चीजें रही है, पहला ये जानने की जिज्ञासा और दूसरी कहीं पर भी बीच में कोई शेयरिंग रही है, मुझे लग रहा है यार तीन लोग ये बात कर रहे हैं, मेरे को समझ में आ गई तो और मैं भी अपनी बात रख दूं, क्या पता समझ में आ जाए। तो एक तो जिज्ञासा और दूसरी उपयोगिता, उसके अलावा कोई उद्देश्य नहीं रहा है। कई लोगों ने एक दो लोगों ने बोला, सुबह सुल्तान आके बोलते हैं तुम यार अटेंशन सीक करते हो। मैं कहा अटेंशन सीक करने के लिए इतनी दूर भाड़ा लगा करके इतना इंपॉर्टेंट काम मैं पहाड़ों पे जाना चाहता था, वो छोड़ के यहाँ बैठा हूँ, क्यों बैठा हूँ? ये नहीं है भाई, अटेंशन सीक करना है, मेरे को अंदर जो सवाल पूछ रहे हैं उनका जवाब चाहिए मुझे, और बहुत सारी चीजें समझ नहीं है, समझूंगा नहीं, डब्बे की तरह आके बैठा, डब्बे की तरह आके चला गया। जितना ज्यादा मैक्सिमम इनपुट ले सकता हूं उतना लेना है, और जितना ज्यादा मैक्सिमम आउटपुट दे सकता हूं उतना देना है। उस पूरी जिज्ञासा और उपयोगिता की यात्रा के अंदर किसी को भी अंश मात्र भी तकलीफ हुई हो, शब्द नहीं है भाव है, उसके लिए बहुत बहुत सॉरी। और आप लोगों ने मुझे बर्दाश्त किया, तो कुछ सीखा समझा, जो कुछ भी मैं किसी भी काम आ पाया उसके लिए अनंत अनंत कृतज्ञता आप सभी लोगों के लिए। और एक गीत छोटा सा लिखा है तो सुना देता हूँ। गीत के बोल जो है वो मेरे हैं, संगीत मेरा नहीं है, संगीत पहले से है, कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना, उस पर लिखा है। हेलो हेलो, थोड़ा सा बढ़ा दो। विनू भाई मुझे देख रहे हैं ऐसे बाहर निकल सबसे ज्यादा सम्मान करता हूँ जो लोग खुल के मेरे सामने बोलते हैं उनके लिए अनंत प्रेम है, क्योंकि इतना प्यार से लोग बोलते नहीं, पीछे जाके बोलते हैं भाई ये क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है, सामने आके बोले तो मजा भी आए, मुझे भी तो समझ में आया मैं क्या कर रहा हूँ। ये और एक कृतज्ञता अभिजीत भाई के लिए, उन्होंने अपना पन्ना और पेन मुझे दिया अभी लिखने के लिए, तो उसके लिए बहुत बहुत आभार। कृतज्ञता बाद में ऐसी ही। ओके, अरे आवाज और मेरी भी आवाज आ गई।
भाई, अस्तित्व की एक इकाई है। मानव मानव भाई, अस्तित्व की एक इकाई। फिर कैसा गम ये, कैसी लड़ाई ये, बात समझ ना आई। मानव मानव भाई। आ, प्रेम स्नेह करुणा वात्सल्य हर एक मन में हो तो क्या हो। आभार भरा हो हर मन में, हर व्यक्ति की उपयोगिता हो। हाँ, फिर मिलजुल जहाज बढ़े आगे। हाँ, फिर मिलजुल महा बढ़े आगे। हर मन में प्रेम सगाई। मानव मानव भाई, अस्तित्व की एक इकाई। अध्ययन कर खुद को पा जाए, ऐसा अब तलक नहीं हो पाया। धर्म ज्ञान के मार्ग ने तो मानव को और भी उलझाया, पर अस्तित्व की समझ मानव को अध्ययन से भी आ पाई। हर मानव को बधाई, हर मानव मानव भाई।
हर मानव मानव भाई। Thank you. ये कैमरा सोम जी पे लगा दो। कुछ लोग बोल रहे हैं मुझे व्हाट्सएप पे कि सोम भैया कहाँ चले गए, तो अब मैं नाक से बांसुरी बजाऊंगा, उस दिखाना नहीं है, लेकिन आप लोग देख सकते हैं। इसको थोड़ा नाक से बजाते हैं। बहुत बहुत क्षमा और बहुत बहुत आभार दोनों एक साथ। विशेष रूप से मेरे भाई, हम लोग बैठ जाते हैं, सोम जी भी बैठ जाते हैं, रेस्ट कर लेते हैं, लेकिन ये हाथ भी हिलाते हैं और खड़े रहते हैं, पाँव हिलाते नहीं हैं। दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत मुश्किल है दिन भर करना। इसके लिए पीयूष भाई के लिए और उनकी पूरी टीम के लिए बहुत बहुत, पीयूष भाई विशेष रूप से आपके लिए भाई बहुत बहुत नमन यार, क्योंकि ये आपने इसको जिंदा कर दिया है। अब इसको मेरे बच्चे भी देखेंगे तो मेरे पापा जब बदमाशी करते थे तो कैसे करते थे, वो देख करके सीख पाएंगे। उस वक्त में भी ये चीज़ें लाइव रहेगी। सोम भैया बूढ़े हो जाएंगे तब भी वो ज्ञान रहेगा कहीं ना कहीं। तो आपने उसे रजिस्टर कर दिया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.
Hello भैया एक शेयरिंग है। नहीं वहाँ नहीं आऊँगी, वो अभी भाव पकड़ा तो बहुत धक धक होता है, तो यहीं से ठीक है।
<laughs> आ, जैसे आ, हम लोग जब पहली बार मतलब परिचय शिविर किया तो ऐसा लगा कि भूतकाल की पीड़ा, वर्तमान का विरोध और भविष्य की चिंता निकल गई। फिर वहाँ से जाने के बाद जब हस्बैंड के साथ कुछ दिनों के बाद हमने डिस्कस किया कि भाई कितना खर्चा करना है, आवश्यकता क्या करनी है, ये वो, तो इनका तो वैसे भी गुरु दक्षिण के टाइप चलता है। फिर सोचा बच्चों के लिए शादी, तो फिर मैंने सोचा ये ये चाहिए, तो चिंता होने लगे, तो ये बोलने लगे ये कहाँ से आता है, ये क्या है। तो फिर एकदम ऐसा लगा कि यार अभी तो चिंता एकदम से नहीं गई है, कहीं पे है, किसी भी फॉर्म में है। फिर अभी यहाँ आने के बाद दो तीन दिन पहले मेरे अपने सिस्टर के साथ डिस्कशन हुआ, तो उसमें भी हम लोग चुगली चुगली वाला थोड़ा रहता है, क्योंकि एक दूसरे के साथ अपनी लाइफ शेयर करते हैं तो कहीं पे लर्निंग के बेस पे वो रहता है। तो वहाँ पे देखा कि भूतकाल की पीड़ा जो है वो शब्दों में आनी चाहिए, लेकिन भाव में वो पीड़ा नहीं आनी चाहिए, अगर चली गई है तो। तो फिर वो भी देखा, तो कल आपने जब बोला ना कि घटना का विकास क्रम में, मतलब मेरी जिंदगी के विकास के क्रम में जो घटना रहती है ना, वो तो एकदम से सटीक बैठ गया कि तो वो पीड़ा चली गई है, क्योंकि वो पहचान लिया कि वो होना जरूरी है। तो वो मतलब अभी वो शब्दों में भी आएगा, किसी के लर्निंग के लिए मैं शेयर कर रही हूँ आएगा, पर वो पीड़ा नहीं आएगी जो भूतकाल की थी। और जैसे आपने भी बोला तो ऐसा लगा हाँ अस्तित्व पे विश्वास रखना है तो चिंता भी चली गई। तो वो एक बात मेरे को बहुत क्लियर हो गई। फिर आ, मेरा नेचर रहता है कि हम लोग फिर ये जो शब्द वो ऐसे कॉमिक के रोल में हम बोलते रहते हैं। तो एक बात मैं पहले दिन से है ना तब भी बोला कि मैं हूँ, तो मैं ऐसे हंसाने के लिए हम सब बोलती रहती हूँ, लेकिन जितनी बार वो बोलती हूँ ना तो अंदर से एक सटीक रहता है मैं हूँ, तो तुरंत ऐसा होता है कि मैं हूँ, तोरल नहीं हूँ। तो ये पूरा जो बताया आपने उसकी जिम्मेदारी आ जाती है अंदर, तो पूरा वो फिर आस्वादन में, चित्रण में वो सब आ जाता है, वो इतना फ्रैक्शन में होता है। तो मैंने सोचा कि ये तो सूत्र मैं रोज बोलती रहूंगी, भले ही हंसने के लिए कैसी भी तरह, क्योंकि वो एकदम से वो क्लिक करता है मेरे को। फिर जब परिवार की बात आई तो मैं ज्वाइंट फैमिली में बड़ी हुई हूँ, अब इनकी जॉब की वजह से हम लोग न्यूक्लियर फैमिली में है, तो मेरे को ये भी लगता था कि बच्चों की परवरिश में वो कहीं ना कहीं रोल दादा दादी सबका मेरे को ही पे करना है, तो मेरा खुद के लिए टाइम नहीं मिलता था। तो मुझे ऐसा लगता था कि ये गलत हो रहा है ये वो, पर अभी कल मुझे आपने जब दोनों पे चौकड़ी लगा दी तो मेरे को बहुत शांति हो गई कि हाँ ये तो कंप्लीशन कहीं पे भी नहीं है, अगर समझदारी नहीं है तो, तो मैं उसको समझ के साथ करूं तो मैं जॉइंट में हूं या न्यूक्लियर में हूं कोई फर्क नहीं पड़ता।
फिर एक क्वेश्चन था कि विचार क्यों बंद नहीं होते, कहीं ऐसा होता है ये, तो एक वो आपने बताया कि हाईवे नहीं था, और दूसरा ये सापेक्ष ऊर्जा के रूप में है ही, तो वो भी समझ में आया कि ये असीम है और ये शक्ति बल से संपन्न है, वो बंद नहीं होगा, लेकिन आपने एक हाईवे दिखा दिया तो वो जस्टिफिकेशन अभी अपने आप को करती रहूंगी ये सही डायरेक्शन में है नहीं, तो वो वहां तक जाने का एक क्लू रहता है। तो और उपलब्धि के रूप में तो यहाँ से बैक टू पैवेलियन जब जाऊंगी एक हफ्ते के बाद मेरी दोनों बेटियां जो फीडबैक देगी वो ही उपलब्धि होगी। बस, thank you.
बाहर करવાનું?
नहीं, हस्बैंड को कंपलसरी करो।
ऐसे तो ये ढूंढने की जर्नी बहुत टाइम से चल रही थी, बट अभी सही प्लेटफॉर्म और सही जगह पे पहुंचे हैं, सही एड्रेस पे पहुंचे हैं। मैं हर रोज टेकअवेज में मेरे लिखता था और मेरे खुद के एक्शंस में क्या करूंगा वो हर रोज लिखता था। तो मैंने आज सुबह उठ के पूरा उसको लिखा है, बहुत ज़्यादा है ऐसे देखो तो एक पन्ना भर के है। तो उसमें मैंने शुरुआत में ये देखा कि जो जहाज है उसका लक्ष्य और दिशा जो है वो ही मेरी दिशा है, तो मुझे उसी अर्थ में आगे जाना है। मैं डायरेक्ट एक्शंस पार्ट में आ जाता हूँ कि मेरा जो एकमात्र काम है वो मेरी पात्रता बढ़ाना है, मैंने देखा था, और उसके लिए मुझे क्या करना है। तो पहला मैंने लिखा है कि दूसरों के प्रति उदारता और अपने प्रति कठोरता, यानी जैसे घर में है, फैमिली में है, कहीं पे भी मैं हूं तो मुझे कहीं भी दिखता है तो कठोर मेरे मेरे को अपने आप पे होना है। उसमें मैंने ये भी लिखा है कि मैं वीकली एनालिसिस, स्वनिरीक्षण अपने आप में करूंगा और मेरी फैमिली का फीडबैक रेगुलरली लूंगा। Then ऐसे तो बहुत सारी बातें हैं। आ, आपने ये भी बोला था कि अहंकार, अहंकार के लिए मैं कंटिन्यूअस फीडबैक सिस्टम मैंने बना के रखी है हमारे घर में। कंटिन्यूअस मेरी बच्ची भी मेरे को फीडबैक देती है, उसको हमने हार्ट टॉक बोला है, तो हम लोग ये रेगुलर करते हैं, स्वाध्ययन भी करते थे, बट अभी जो लेवल है वो इसके बेस पे हो गया। तो हमारे घर में ऐसे बहुत सारे सिस्टम है, तो अभी बोर्ड भी बड़ा आ जाएगा, उसने बोला है, तो सुबह और शाम टोटली अध्ययन चलेगा, सुबह डेढ़ घंटा और शाम को डेढ़ घंटा, वो हमने डिसाइड किया है। निर्णय लेने की अक्षमता ही मेरी व्यस्तता है, तो मैं देखूंगा कि कहाँ कहाँ व्यस्त हूँ, निर्णय कहाँ से आ रहे हैं, मेरी अक्षमता कहाँ पे है। कंटिन्यूअस जीवन क्रिया का अभ्यास अभी कंटिन्यू करना है, यही राह में जाना है।
अभी दो चीज मैंने लिया है कि जीवन क्रिया जो है उसको टोटली अभ्यास में मेरे को लेना है। ये आपने बोला संवाद वन और टू तो पढ़ना ही है, बट उसमें मेरा ध्यान दो चीजों पे गया, एक मूल्यों पे, तीस मूल्यों है, और जीवन क्रिया। इसको सटीकता से मुझे पहले अर्थ समझना है और उसके बाद जैसे फीडबैक आता रहेगा व्यवहार में तो मुझे पता चलेगा कि कितना मैं समझ रहा हूँ अर्थ के हिसाब से और समझ के हिसाब से। इसमें परिवार के रूप में दो रिस्पॉन्सिबिलिटी बड़ी दिख रही है। विवाह का बात पहले बाद में करता हूँ, पहले मेरे बच्चों की तरफ भी है, बट यहाँ ये भी दिख रहा है कि मेरे माता पिता भी मेरे बच्चे की तरह ही है, उनको भी इंसानों ने लग्न किया था, अभी हम दोनों विवाह करने वाले हैं, तो आप सबको आमंत्रण है। और गुरुजी जो सुरेश भाई है, मैंने उनको पिता ही माना है, उन्होंने ये रास्ता दिखाया है, तो उनको कृतज्ञ कृतज्ञता। और अभी मैं दादा की जगह पे आपको रखता हूँ, तो आप तो ये जर्नी में आपसे मेरे को ज्यादा सीखना है, उनसे मैं लर्निंग कंटिन्यूस बेसिस पे थोड़ी छोटी छोटी चीजों में लेता रहूंगा, बट आपसे बहुत ज़्यादा अपेक्षा है, भविष्य में भी रहेगी। और यहाँ पे दूसरा चीज, जैसे अभी ऐसा लग रहा है कि मैं नहीं हूँ, मैं एक्सपांड हो रहा है। यहाँ पे जितनी भी बच्चियां हैं, ये ऐसे देखो तो मेरे से ज्यादा एज में बहुत छोटी नहीं है, पर जब भी ये लोग शेयर कर रहे थे ना, तो मेरे मेरे को मेरे, मेरी दो बेटियां ही याद आ रही थी। तो इतना वो भाव आ रहा था ना कि अभी ये you know परिवार एक्सपांड हो गया, अभी परिवार चार जन का नहीं है। अभी भी हम लोग प्लान कर रहे थे कि सूरत में कैसे मिलेंगे, महीने में एक बार कंटिन्यू यानी सब साथ में मिलके गोष्ठी करेंगे और वीकली और पंद्रह दिन में ऐसे गोष्ठी चलेगी। तो पूरा जो सेंटर पॉइंट जो रखा है वो जीवन विद्या रखा है। अभी भी बहुत सारी अंदर जो क्वेश्चन है वो चल रहे हैं कि लाइफ को, जिंदगी को, और क्योंकि पापा मम्मी को भी यहाँ पे लेके आएंगे तो वो भी समझेंगे, तो तब तक मुझे सेट करना है सब कुछ। तो मेरे को लग रहा है कि अगले एक या डेढ़ साल में सब कुछ सेटअप हो जाएगा और मेरा तन मन धन पूरा ही जीवन विद्या में मैं लगा दूंगा, ये आशा है। दूसरा जो वीणु भाई एंड टीम, सैल्यूट है उनको जो वो लोग कर रहे हैं और उनके कारण ही हमको मिल रहा है नया जीवन। तो विजय भाई है, वीणु भाई है, सभी लोग, पूरा परिवार है, सबके लिए कृतज्ञता। Thank you, thank you.
मेरा नाम कमल है, मैं अहमदाबाद से हूँ। भैया इन दौरान मैं मुझसे मिली, मुझे ऐसा लगा मैंने अपनी पहचान कभी कपड़ों से, कभी गहनों से, पूर्वाभ्यास पूर्वाग्रह सबसे बना के रखी थी, मैं मुझसे कभी नहीं मिली थी। और बस यही डिसाइड किया है कि दर्शन के अध्ययन से लाल लाल दवाई निरंतर डोज, बस यही। Thank you भैया।
नमस्कार भैया।
नमस्कार सभी को, मैं राहुल हूँ अहमदाबाद से। अब देखा जाए तो ऐसे हम चारों की ये चंडाल टोकरी है जो 16 साल से ऐसे ही भ्रमित अवस्था में थे बोल सकते हैं। बहुत कुछ साथ में किया है और जैसे एक चीज़ अगर दर्शन के माध्यम से देखें तो जैसे ये दोनों खूनी बहनें हैं और हम दो साधु भाई हुए ऐसे, तो गुजराती में जो उसको बहुत क्लियरली डिफाइन करते हैं, हिंदी में कैसे करते हैं मालूम नहीं, लेकिन गुजराती में बोलते हैं એક જ દુકાનમાંથી છેતરાયેલા બે ગ્રાહક। इस शरीर यात्रा में जैसे ये दोनों बहनें हैं, तो अगर इस शरीर यात्रा की घटना हम भी देखें तो हम दोनों की कुछ अलग नहीं है। मिले उससे पहले भी बहुत सिमिलर घटनाक्रम हुई है और आज तक ऐसे ही होती रही है। जो बाद में हमें पता चला, अगर दोनों की टाइमलाइन देखें तो सारा सब कुछ सेम होता था। तो यहाँ दर्शन के माध्यम से पता चला कि ये पिछली कुछ जीवन यात्रा रही होगी जो यहाँ पे भी हम इकट्ठा है। तो इसी भाव से हर कोई दिखता है कि कहीं कुछ तो हुआ होगा कि हम सब साथ में हैं। अब यहाँ आके बहुत कुछ ऐसे अभी तो बोल सकते हैं कि सिर्फ सुना है, कितना समझे हैं वो देखेंगे तो आगे मालूम पड़ेगा कि उसको जी के कैसे आगे समझा सके जो प्रमाणित हो सकेगा। तो कोशिश यही रहेगी कि यहाँ पे कैसे जुड़े रहें इस दर्शन से और आगे खुद बढ़ना है, सबको साथ में कैसे ले जा सके, बस यही। Thank you.
नमस्कार भैया, मैं संजय भाई को गुरु मानती हूँ। इस हिसाब से तो आप मेरे परदादा हुए और ये <laughs> सुरेश भाई दादा हुए। <laughs> Thank you. मेरी शेयरिंग, मेरे यहाँ बच्चे हुए, मेरे दो बच्चे, एक टेंथ में एक कॉलेज में। तो मैं यही सोचती थी कि अगर वो लोग मेरे यहाँ आए हैं, उनके जीवन का पर्पस मुझे पता चल जाए कि क्यों मेरे यहाँ आए हैं, तो मैं उस हिसाब से उनको मतलब ग्रो, उनकी परवरिश कर सकती हूँ। तो मैं सभी को ऐसे पूछती रहती थी कि आपने बच्चे क्यों पैदा किए, क्यों, और फिर ये भी सवाल आता था कि यही बच्चे मेरे घर क्यों आए हैं, ऐसे बहुत सारे सवाल होते थे। अभी इसमें से मुझे ये स्पष्टता आई है कि उनका लक्ष्य तो मेरा जो लक्ष्य है वही उसका, ये सारी मानव जाति का लक्ष्य यही है। तो एज ए फैमिली अब यही काम है कि सबको उनके मतलब जो महा लक्ष्य है अपना वहां तक पहुंचाना है। अभी मेरी फैमिली मेरे साथ नहीं आई है। कल मेरे, मैंने अपने हस्बैंड को फ़ोन किया था कि शिविर के लिए, तो उन्होंने बोला कि मैं कोई भी शिविर नहीं करूंगा, आपको जो करना है करो, शिविर के लिए नाम मत लेना, मेरी डेट पे कुछ मुझे नहीं करना है इसमें। तो थोड़ी अपसेट हो गई थी मैं कि सोम भाई तो बोल रहे थे कि ये पति पत्नी का साथ में चलते हैं तो ठीक रहेगा, तो अभी क्या करूं मैं, बच्चे तो रेडी है, वो सुन भी रहे हैं ऑनलाइन प्रोग्राम सब, और तो अभी मैं क्या करूं। फिर मुझे ये समझ में आया कि मेरा आचरण ही मेरा प्रमाण है, तो मैं ये जो भी मैं लेके जा रही हूँ उसको मैं अपने अंदर स्थिर करूँ और वो मेरे आचरण में दिखेगा तो कहीं ना कहीं उनकी यात्रा भी शुरू हो जाएगी। तो ये एक मैं लेके जा रही हूँ। और हम लोग संजय भाई दो साल से साथ में जुड़े हुए हैं, बहुत सारा काम करते हैं। और जो हम लोग एक प्रोग्राम चला रहा है सुपर मॉम, उसमें हम माताओं को मतलब शिक्षण देते हैं। तो अभी मैं ये सोच रही हूँ कि अपना जो अभिभावक विद्यालय का जो प्रोजेक्ट है जो भी है, तो उसमें मैं उसमें आगे काम करना चाहती हूँ। और सुरेश सर ने भी बोला था कि वो कॉन्टेक्ट नंबर देंगे मुझे उसके लिए। और हाँ, और इसमें कल आपने मुझे ये आपने बताया था कि परिवार की पहली आवश्यकता गीला शिका शिकायत मुक्त है, तो मुझे लगा कि परिवार की तो है ही, लेकिन सबसे पहले वो मेरी आवश्यकता है कि मैं गीला शिकवा शिकायत से मुक्त हो जाऊं, तो पे-, पहले मुझे अपने आप पे ही काम करना है, ये मुझे दिखा। और मैं बहुत सालों से गायत्री परिवार से जुड़ी हुई हूँ, तो जीवन विद्या का शिविर में मानवी, मांडवी में करने के लिए आई, तो मैंने मेरे पापा से बात की थी। तो मैं ऐसा सोच रही थी कि बहुत सालों से पापा पूरा फैमिली इसमें लगा हुआ है, तो ये शायद ये नहीं कहे कि नहीं अपना है वो ही ठीक है, दूसरा नहीं करो। तो मैंने पापा से बात किया कि मैं ऐसा है तो शिविर में जा रही हूँ। तो पापा ने एक ही शब्द बोला कि ये पूरा प्रयोजन है, पूरी योजना है, उसमें कौन कहाँ कैसे काम लगेगा वो पता नहीं है, तो ये भी उसी योजना का तू पार्ट है और वो ही करने जा रही है, तो तू बिंदास कर। तो मुझे इतना आ, अच्छा लगा। और जो परिवार के साथ, गायत्री परिवार के साथ जुड़े हुए बहुत सारे मेरे सवाल थे, मैं उसमें एक महीने की शिविर करने गई थी, तो ये मुझे मतलब अच्छा तो लग रहा था वो, लेकिन मेरे मन में उस दिन भी सवाल आया था, मैंने गोष्ठी में भी शेयर किया था कि ये चीज़ एक मोमेडियन को मुझे देनी है तो कैसे मैं दे पाऊंगी। एक हिंदू का जो है यज्ञ विधि ये सब, उसका जो मर्म है मुझे वहां तक उसको पहुंचाना एक मोमेडियन तो को उसमें मुझे वे नहीं मिल रहा था। मैं विपश्यना में भी गई तो वो भी मुझे मतलब वो वे नहीं मिल रहा था कि कोई भी जाति का, कोई भी धर्म का, कोई भी इंसान हो, उसकी, उसको जीवन को एक अलग लेवल पे पहुंचाने के लिए क्या है। तो ये रास्ता, ये जो, अ, प्रोसेस मुझे यहाँ से पकड़ में आई है, तो इसको मैं छोड़, छोड़ूंगी नहीं। और एक और चीज़ है कि मुझे बच्चों से बहुत लगाव रहता था, तो मुझे कहीं ऐसा लगता था कि ये मेरा भ्रम है, किसी को दिखाने के लिए मैं कर रही हूँ कि नहीं बच-, बच्चे मुझे अच्छे लगते हैं नहीं लगते हैं। लेकिन कल हम लोग गेट में खड़े थे, वंदना बेन ने बोला हम लोग संदीपनी स्कूल है वहाँ पे जा रहे हैं, तो मैंने बोला चलो चलते हैं, मैंने कहा नाश्ता नहीं करना है, स्कूल में चलते हैं। तो वो कल बच्चों को देख के मुझे वापस इतना प्यार निकला और मुझे ऐसा लगा ही नहीं कि मेरी दो ही बच्चे हैं, इतने सारे। तो अभी मुझे ये कंफर्म हो गया है कि नहीं, बच्चों के साथ ही मुझे काम करना है। उसी में मुझे मैं ऐसा होता है कि खुराक मिलती है, जैसे बच्चों से मिलती हूँ तो मुझे कुछ खाने की जरूरत नहीं पड़ती, ऐसा होता है मेरा। तो ये चीज़ मुझे यहाँ से मिली है, उसके लिए धन्यवाद आपको सभी को, सभी जीवन परिवार परिवार को धन्यवाद।
भैया अच्छा एक ही मिनट। मेरा क्वेश्चन था, जैसे आपने बताया था कि नियम और उनकी तीन कैटेगरी बताई थी, तो वो थोड़ा सा एक बार बोल दीजिए ना। नियम जो है सारे अस्तित्व के, वो तीन ही कैटेगरी में अच्छा आपने बोला था कि इसे बाहर नहीं होंगे, याद नहीं। हाँ, ओके, thank you.
अ, मेरा नाम योगेश है और मैं नोएडा से हूँ। काफ़ी लोगों के साथ मेरा परिचय हुई है। शेयरिंग के रूप में था कि ऐसा तो कुछ खास नहीं है, सभी के साथ ऐसा ही है यहाँ पे जितने ही लोग हैं। लेकिन भैया ने छः दिन में जो अपनी, मेरी अपनी, मतलब मैं अपनी बात कर रहा हूँ, अपनी ज़िंदगी के जो गड्ढे दिखाए, जो कॉम्प्लेक्सिटी अपने अंदर आ गई थी, उसको भाई थोड़ा सा और बढ़ा गया। <laughs> तो बात कुल कुल जो बात जिस जिस तलाश में मैं यहाँ पे आया था वो ये थी कि अपने अध्ययन को कैसे आगे बढ़ाना है। तो वो तो एक पूरी हो गई। और जो मेरे अंदर जो एक ख्याल आया था कि यहाँ तक की जर्नी क्यों, बारह सौ किलोमीटर यहाँ आना और फिर जाना, क्यों यहाँ तक इतना क्यों भाग दौड़ करी थी। तो मुझे बाद में एक, मैं मजाक में कही भी थी एक दो लोगों से कि हम कहीं ना कहीं अपनी ज़िंदगी की तलाश में हैं और इस ज़िंदगी की तलाश में यहाँ पे आया था। और वो तलाश यहाँ पे सोम भैया से और वीनू भाई गोदानी उनसे मिलके और वो तलाश पूरी हुई। तो स्टार्टिंग में जब मैं वीडियो लेक्चर देखे थे तो मैं भैया से बहुत प्रभावित था, और लेकिन प्रभावित अब नहीं हूँ, अब सम्मान है भैया के लिए, क्योंकि अब बाबा जी को सुनता हूँ तो भैया के लिए सम्मान बढ़ता है, प्रभावित नहीं होता हूँ। ये एक बड़ी उपलब्धि थी। लेकिन अभी थोड़ी देर पहले जब भाई गाना गा रहा था तो ऐसा लगा कि भाई हम तो कुछ नहीं जानते हैं, <laughs> अपने को तो कुछ आता ही नहीं है, <laughs> ऐसे ही खाली खाली कटोरा लेके घूम रहे हैं। तो भैया के साथ, भैया ने जो जर्नी में साथ दिया, जब भी कॉल करता था भैया रिस्पॉन्ड करते थे, उसके लिए भैया का बहुत धन्यवाद। और मैंने बहुत पहले भैया को अपने पिता के रूप में स्वीकार कर लिया था, भाव रूप में, तो वो आज भी है, ऐसा नहीं है कि नहीं। धन्यवाद।
नमस्कार भैया और सभी लोगों को नमस्कार। मैं अभिजीत हूँ, अहमदाबाद से हूँ। और एक्चुअली जब मैं परिचय शिविर में आया था, दो परिचय शिविर किए हैं और ये शिविर भी किया है, तो शेयरिंग का ऐसा कभी मन इसलिए नहीं होता था क्योंकि मुझे हमेशा ऐसा लगता था कि जब तक मैं पूरी चौदह बुक और अध्ययन ना कर लूँ और तब मुझे कुछ सवाल रहते हैं तो मैं शायद फिर सभा को परेशान करूंगा या आपको परेशान करूंगा या जो भी भाव था ऐसा था, तो इसलिए वो कभी हुआ नहीं है। अभी भी मनोमंथन ही चल रहा है, पहले भी वही चल रहा था। तो पर जब हम पहले भी थे, जब कॉलेज में थे, स्कूल में थे, तभी भी ये जो what next वाला भाव था वो हमेशा रहता था, क्योंकि सौभाग्य से ऐसे परिवार में जन्म हुआ कि जहाँ पे बाकी सब जिंदा रहने की चीज़ों में तो सब चीज़ें मिल ही जाती थी, तो हमेशा ये एक संवेदनशीलता बहुत पहले से रहती थी। पर उसमें भी जैसे लोग यहाँ पे बोलते कि कृतज्ञता भाव है वो इतना ज़्यादा हो जाता था कभी-कभी, और कभी-कभी ऐसा लगता था कि नेचर में सब कुछ बैलेंस में होना चाहिए, पर हो है क्यों नहीं। तो बहुत सारे सवाल ऐसे थे कि संवेदनशीलता इतनी बढ़ जाती थी, फिर ऐसा लगता था कि ये चीज़ हमेशा निरंतर क्यों नहीं रहती है। तो ये सब चीज़ें अच्छी थी कि पर तब हमको पता नहीं था कि मुझे पता नहीं था ऐसा कि संवेदनशीलता के ऊपर भी कुछ चीज़ होती है, जैसे संज्ञानशीलता होती है। तो अब यहाँ पे आने के बाद वो सब पता चलता है कि भाई एक लेवल ऊपर भी है और जहाँ पे जाके हम इसको कांस्टेंट या तो निरंतर कर सकते हैं। तो पूरी ये तीनों शिविर और अब तक जितना भी देखा है, मनोमंथन किया है, तो उससे इतना पता चलता है कि एक रोड मैप मिलता है, वहाँ तक पहुँचेंगे कि नहीं पहुँचेंगे वो अलग बात है, पर जो what next है उसका आंसर अभी मिल गया है ऐसा लगता है। तो मुझे बस मेरी उपलब्धि यही है कि जो संज्ञानशीलता तक पहुँचने का रोड है, तो जैसे भैया ने कहा कि भाई 2021 अध्ययन का साल है, पर मेरे लिए तो भी ऐसा लगता है कि जब तक जिएंगे तब तक अध्ययन करना ही पड़ेगा, उसके लिए और कोई ऑप्शन है नहीं। तो बस इतनी मेरी उपलब्धि थी। सो धन्यवाद।
चलेगा। अभी तक ऐसा था कि कोई भी घटना को लेकर हम अंदर ही इतना डिस्टरबेंस क्रिएट करते थे कि ऐसा लगता था किसी के साथ तो शेयर करना पड़ेगा, अगर शेयर नहीं किया तो किसी किसी भी रिएक्शन के रूप में बाहर आएगा, और वो रिएक्शन के रूप में आता भी था। पर तीसरे दिन मुझे ये फील हुआ, कोई एक घटना बनी घर पे फ़ोन करने के बाद, तो उसका मैंने एनालिसिस किया। पहले ऐसा था कि अगर एक चीज़ सुबह खटकी है तो पूरे दिन चलती थी, ख़त्म ही नहीं होती थी। पर ये फ़ोन में जो घटना बनी उसके बाद मैंने एक ही सेकंड के लिए क्यों और क्या पूछा, तो स्विच बंद करते हैं ना, वैसे ही सारे थॉट्स ख़त्म हो गए। और उस टाइम पे जब मैं अपने आप को स्वीकार पाई ना, वो अनुभव बहुत रोमांचित था। और उस टाइम पे मुझे लगा कि अगर ये निरंतर हो गया तो उसका अनुभव क्या होगा वो मैं शब्दों में नहीं बोल पाऊंगी। तो और फिर एक डर ऐसा भी था कि अगर मैं इस रास्ते पर चली तो कोई मेरा विरोध करेगा तो क्या होगा। पर जब आपने ऐसा बोला था ना कि न्याय, धर्म और सत्य का अस्तित्व में विरोध पॉसिबल ही नहीं है, तो वो होगा ही। बस ये कॉन्फिडेंस आया खुद पे और दूसरे पे।
हेलो, अ, परिचय शिविर में संकल्प लिया था तीन की, अ, परिचय तो अभी है, पंकज फ्रॉम बड़ौदा। अ, परिचय शिविर में तीन बातें डिसाइड की थी कि अ, एक तो बोर्ड लगाएंगे और उस पर थोड़ा अ, ये जो है जीवन विद्या उसका थोड़ा बहुत लिख के स्टडी करेंगे, वो थोड़ा वो चालू किया। दूसरा संकल्प ये लिया था कि अगर शाम को हम लोग मिलेंगे, मैं, किरण और मीनल तीनों साथ में रहते हैं बड़ो-, बड़ौदा में, फैमिली सूरत है। तो डिसाइड किया था कि शाम को आएंगे घर पे, तो खाना खाने के बाद या खाना खाना खाने वक्त दिवस दिन में जो घटना हुई है हमारे साथ कोई भी ऐसी, तो उसका क्या रिएक्शन हुआ, क्या रिस्पॉन्ड हुआ, मेरी समझ क्या कहाँ पे हो हुई, वो दिन में अगर किसी भी तरह पे तो वो शेयर करेंगे एक दूसरों को, और कहाँ पे ये जीवन विद्या टच होती है वो स्टडी करेंगे। और तीसरी बात ये डिसाइड की थी कि मम्मी पापा 50 साल के अप है तो उसकी सेवा करना है, उसको कोई समझ नहीं देना, तो वो भी थोड़ा स्टार्ट हुआ है। वो पिछ, पिछली पिछली शिविर के संकल्प थे।
तो आ, पहले दिन वेणु भाई का संपर्क हो गया, खाते खाते तो बोल दिया कि यार कि कुछ डिस्कशन हुआ તો એનો પેલો ડાયલોગ એવો આવે, ગુજરાતીમાં સમજ આવશે, એવું ના હોય, ખોટી વાત છે। मीन्स मतलब कि वो स्पार्क रहता है कि यार मैं बो, जो बोला हूँ वो कहाँ पे स्पार्क हुआ, मीन्स जो बोला वो सही बोला, अपने से एक अपने में थिंकिंग चालू हो जाता है। वो बढ़िया आदमी है, उसमें कोई। तो पहले दिन उसने बोला कि था कि कुछ समझ में नहीं आ रहा है, या आप किसी समझ को भूलते जा रहे हो, या जो आपके पास स्टोर हुआ वो अगर आपको याद नहीं आ रहा तो उसका फैक्ट मीनिंग है कि आप किसी कंडीशनिंग के साथ हो अभी भी। तो जब सोमई ने शिविर में सब लिया, सब किया, वो परिवार पे बात हुई, फैम हस्बैंड वाइफ के बीच में बात हुई, तो वो जो ट्रांसपेरेंसी की बात आई तो फैक्ट है कि पूरा ट्रांसपेरेंट नहीं थे हम लोग, क्योंकि हम लोग मैं कंडीशन कंडीशनिंग के साथ था और मेरा ऐसा रहता था कि चलो कि पहले से जो कंडीशनिंग बनी हुई थी माइंड में उसके साथ जो समझ है उसमें रुकावट आती थी। तो वो सोमभाई के कंटेंट के बाद जो कंडीशनिंग हटी और उसके बाद जो ट्रांसपेरेंसी हुई वो हम दोनों को शेयर हुई कि चलो कि कहाँ पे हमारी ट्रांसपेरेंसी नहीं बनी थी, वो कंटेंट के बाद कंडीशनिंग दूर हुई और ट्रांसपेरेंसी में वो समझ के आधार पर ट्रांसपेरेंसी थोड़ी आगे आई। इतना भी नहीं बोल रहा कि पूरी ट्रांसपेरेंसी होगी, और ऐसा मेरा अभी मानना भी नहीं है कि हंड्रेड परसेंट, और वो हम दोनों को एक न्याय के लेवल पे आगे ले जाएंगे। और तो कुछ नहीं, लेकिन सोम भाई थ्रू आदरणीय नागराज जी को शत शत प्रणाम। और काफी सारे लोग अभी नो, नहीं आए, लेकिन उसने मेरे मुझे बता दिया था कि आप हमारी तरफ से बोल बोल देना कि हम सबको मजा आया। वो रीवा के पापा अंकित भाई वो सब बोला है। धन्यवाद। संकल्प संकल्प के बिना तो क्या, क्योंकि वो स्टेज पे कि जहाँ पे डिसाइड नहीं करते वहाँ पे आगे जा ही नहीं सकती, क्योंकि गवर्नमेंट की तैयारी की थी ऐसे कि चलो टारगेट है तो कुछ करेंगे। तो संकल्प छोटा सा ही है। निकोरा के शिविर के पहले जीवन परिचय बुक संवाद एक और संवाद दो वो पढ़ के आना है, बस इतना ही है।
सोचा तो ऐसा है कि चारों साथ में करे तो आ जाओ पहले। सबसे पहले तो मैं आई थी जीवन विद्या के पास, तो ऐसा था कि तीन साल पहले एक शिविर की थी, बाद में एक मंथ के बाद इन लोगों की शादी थी। और हम लोगों का कैसा है कि भाई ग्यारह लोग हैं हम कजिन, तो ग्यारह लोग वीक में पांच बार मिलते हैं। तो ऐसा था कि भाई हमने जो किया था तो वो चलता तो था अंदर से, बट प्रभाव प्रभाव प्रभावित हो जाते थे सब। फिर ऐसा भी था, आज वीनू मामा को बोल ही दे रहे, आज ये इस शिविर इस शिविर तक वीनू मामा के प्रति ऐसा ही था कि भाई वो जीवन विद्या कर रहे हैं तो ऐसा क्यों बोल देते हैं, फिर ऐसे क्यों है, सब कुछ ऐसा चल रहा था। पर इस शिविर में पहले ही दिन पहले पता नहीं चला कि क्या हो रहा है, तो, तो उसके प्रति कृतज्ञता हो रही थी और बोल ही नहीं पाते थे कि भाई अभी क्या हम कितने गलत थे कि उनके बारे में ये सोच रहे थे। और मेरा तो ऐसा फेज आ गया था, जीवन विद्या में बिलीव ही नहीं करती लास्ट टू ईयर। मैंने पहले तीन साल पहले शिविर की थी, ये सब बोलते थे, वो निको आए थे तब मुझे बोला कि भाभी चलो हम नहीं यार हम आचरण नहीं कर सकते तो हमें नहीं करना चाहिए, ऐसा हो गया था। फिर कुछ ऐसा हुआ कि भाई अभी मुझे करना ही है तो मैं पालीताना आई। फिर ऐसा ठान लिया कि भाई अभी आर पार हो जाना है, क्योंकि मेरी कंडीशन ऐसी है कि भाई पाँच मिनट में सबसे, पाँच मिनट भी नहीं लगता मेरे, दो मिनट में सबसे प्रभावित हो जाती हूँ। पालीताना के पहले दिन मामा ने ऐसा बोला कि यार तुम रहने दो, तो इतना बुरा लगा कि यार मैं दो दिन बाद भी आई हूँ तो मामा क्यों ऐसा बोला। फिर हो गया सब कुछ और अभी कुछ भी नहीं सोचना है, आर पार करना है और किसी के प्रति कृतज्ञता हो या ना हो, मामा के प्रति है अभी। और अभी ऐसी स्थिति भी बन गई है कि घर पे पहले मिलते थे तो भाई दो घंटे ऐसा सोचते थे कि कौन सी मूवी देखे, क्या देखे। अभी घर पे भूमि बहन आती है या भी ये आते है, भाभी सोम भाई को लगाओ ना। <laughs> कुछ भी सोचना ही नहीं पड़ता है कि क्या करे क्यों करे, सोम भाई को लगाओ और दो बज जाते रात के तो भी उठने का मन नहीं करता है। तो ऐसी स्थिति बन गई तो अभी लगता है कि नहीं आर पार हो जाएगा अभी।
हेलो, मैं तो पहले तो सबको thank you बोलना चाहती हूँ, क्योंकि मैं जहाँ पे जब, जब भी कोई लोग आते हैं ना तो मैं अपने आप को उसमें देखती हूँ कि हम इस प्रॉब्लम के साथ ही तो प्रॉब्लम के साथ ही मैं सबसे तो जुड़ी तो हुई हूँ। फिर काका तो मैं नहीं, अभी तक मैं मेरे मम्मी पापा भाई बहन सबका मैं पहली परिचय किया, फिर बाद में अब मुझे पता, मतलब एक जो ये 20 दिनों का गैप था ना, तब ये 20 दिनों के गैप में मुझे पता चला, पहले तो मैं किसी से जुड़ी नहीं थी, मैं सब लाइक मैं भूखी थी, प्रेम प्रेम प्रेम, मतलब मुझे नहीं मिल रहा था, मतलब मैं बहुत गलत, मैंने बहुत गलत किया है लोगों के साथ भी, मतलब मेरे, मेरे बोलने में ही आ जाता था, मतलब तुम तो मुझे पता चला कि लाइक अब वो तो देना चाहते ही है, मतलब मैं नहीं स्वीकृति कर पा रही थी, मेरे में ही वो इतना अधूरापन था। तो अब तो सबके साथ मतलब पूरे दिल से खुल रही हूँ। पहले तो ऐसा था कि मैं यहाँ खड़ी हूँ सौ बीच, सौ लोगों के बीच में, फिर भी मैं कनेक्ट नहीं हूँ। अब तो मुझे खड़ी हूँ फिर भी मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं सबके साथ कनेक्ट हुई हूँ। यहाँ पे भी मर और कहीं पे भी जाती हूँ तो मतलब ऐसा है कि अब मैं कनेक्ट हूँ तो मैं अपने आप को ज्यादा खुद से खुल के बता पा रही हूँ। और हम चारों तो मिलते थे तो फिर यही था कि लाइक के फिर भी कॉन्फ्लिक्ट था ही, हम वीक में पाँच छह बार तो मिलते, फिर भी कॉन्फ्लिक्ट था। अब मैं यहाँ पे आके मैं इतना नजदीक आई हूँ, इत-, इतने ज्यादा नजदीक आई हूँ तो पहले कभी नहीं आई थी मैं। बहुत ही अच्छा लगता है अभी तो मतलब, और इसमें कंटिन्यू करना है। अभी बहुत सारे गैप भी दिख रहे हैं तो वो भी पूरा करना है। ऐसी मतलब चल ऐसा करने के लिए मुझे उत्साह भी मिल रहा है। पहली शिविर करके आई ना, फिर मुझे मतलब मेरे हस्बैंड ने बोला, आकाश ने, फिर मम्मी पापा ने बोला, कल मैंने बोला था ना कि पापा को फोन करूंगी, तो फिर पापा को फोन किया ना, तो उसने बोला कि मैं मतलब मैं तो तुझे यही देख रही थी, ये इसी भावना से मैं बोल रहा था। बहुत अच्छा लगा कि बहुत ही अच्छा लगा, मेरा सब कुछ हो गया, सब कुछ डाउट क्लियर हो गया। ये मेरे पापा है, वो भी मेरे पापा है, और मतलब काका भी मेरे पापा है, उसके भी साथ मतलब अभी मैं शेयर कर रही हूँ, सब अभी हो रहा है थोड़ा थोड़ा।
Uh, मैं जीवन विद्या में आना नहीं चाहती थी because of काका, एंड अभी मैं आ गई हूँ तो मैं thank you नहीं कर पा रही हूँ। फिर दूसरा है कि मैं, आ, मैं जो परिस्थितियों से होके आ रही हूँ, I owe this to myself कि मैं अपने आप ऑनेस्टी के साथ रह सकूँ और जो भी घटनाएं हो रही है मेरे लाइफ में और किसी का भी उसमें जो योगदान है, मतलब यहाँ पे जी, यहाँ पे भी कुछ होता है तो I can relate myself, वो भी घटना है तो उसके प्रति भी एक्सेप्टेंस uh, बढ़ा है मेरा। और ये भी है कि अगर मैं काका को बोल रही हूँ तो उसकी भी जर्नी इसमें आती है, मेरी भी आती है, इसमें सभी लोग भी आते हैं और ये सब I think कल्पनाशीलता भी है, पर ये कल्पनाशीलता, ये कल्पना करने से भी अच्छा लगता है और सबसे सुखद यही लगता है। तो I owe this to myself मैं अपने साथ तो ऑनेस्ट के साथ रह सकूँ, रह सकूँ, ट्रांसपेरेंसी के साथ रह सकूँ, तभी दूसरों के साथ भी रह सकूंगी और अपने में भी मैं सम्मानित हो पाऊँ, तब भी मैं दूसरों के, दूसरों को सम्मानित कर पाऊंगी। और इस, इस शिविर में आ, मुझे सबसे ज़्यादा जो मिला वो यही था कि जो नेगेटिव मेरा कोई अच्छा बोलता है तो मैं अच्छा महसूस करती हूँ, पर जो जब भी मैं लोगों से प्रभावित होकर दुखी होती हूँ तो उसको मैं ज़्यादातर भोगती नहीं हूँ, मतलब वो टाइम कम हो रहा है और वो उससे डिटैच होके अपने में ये विश्वास तो आया है कि कहीं ना कहीं हम अच्छे तो है ही, बस वो अच्छा, अच्छेपन को मुझे कहीं ना कहीं व्यक्त करना है। सो, काका, हाँ, I think है ही, पर हाँ हाँ, और काका, I can not thank you enough.
मैं एक बार बात और शेयर करना चाहता हूँ। मेरा बहू मीन्स डॉक्टर वृंदा को वहाँ पहली बच्ची हुई, उसके बाद में उसने एक साल के बाद, छः महीने के बाद में जॉब चालू कर दिया। वहाँ क्या है कि पाँच सात दिन के बच्चे को भी क्रंच में, बेबी केयर में छोड़ के भी लोग जॉब पे चले जाते हैं, क्योंकि वो डॉलर का इतना महत्व है। उसने छः महीने बाद चालू किया। फिर बाद में अभी दूसरी बच्ची हुई तो उसने बोला मैं एक साल जॉब नहीं करूंगी। चलो वो भी मुझे अच्छा लगा।
पर ये, ये एक हफ्ते के ये वीडियो देख के यूट्यूब पे उसने एक हफ्ते पहले ही जॉब लिया था हुवर रिवर में as a doctor, vaccine doctor. वो एम फार्म है, पीएचडी है। पहले पैंतीस डॉलर में पर आवर कॉलेज में लेक्चर देती थी, अभी पचास डॉलर पर आवर मिलते हैं। फिर भी उसने सोचा कि मैं कुछ ह्यूमैनिटी का काम करूँगी। कल उससे बात हुई, बोले मैं ये जॉब भी छोड़ दूंगी, बाकी कोविड का जो सर्विस है वो करने के बाद में मैं किसी दूसरे का जॉब नहीं खाऊंगी। ये यहाँ का एक लेक्चर का उसको ये उपलब्धि हुई कि वो वहाँ अपने इंडियन का एक जॉब नहीं खाएगी। नमस्कार।
हेलो, अ, मेरा नाम धवल रावल है, अहमदाबाद से। मुझे स्टेज फीवर है, मैं बोल नहीं पाता, फिर भी ट्राई करता हूँ। नहीं। मैं as a karate coach Gujarat से ऐसे एज अ कराटे कोच हूँ और रेफरीशिप भी करता हूँ और डिप्लोमा डिग्री इलेक्ट्रिकल में भी किया है। आज खुद का बिजनेस भी है सोलर का। मेरा, अ, मेरी शादी को एक साल हो गया। एक साल में बहुत प्रॉब्लम है। कुछ ले फाइव मंथ्स हम साथ भी नहीं रह रहे, वो उनके घर है और मैं मेरे घर पर हूँ। कुछ प्रॉब्लम किसी की वजह से, बट फिर भी ट्राई कर रहे हैं कि वापस एक हो जाए। उन्होंने सजेस्ट किया, उन्होंने परिचय शिविर किया था तो मैसेज किया था कि एक बार मिलना है, हम दूर जाके एक बार मिले। लास्ट में हिरल तो लास्ट में पता है कि मैं ऐसी शिविर के साथ ज्वाइंट हुई हूँ जहाँ पर समझ और भावना या सबकी समझ देते हैं वहाँ पर। तो मैंने बोला चलो मैं भी ट्राई कर लेता हूँ एक बार, क्योंकि मुझे भी बहुत गुस्सा आता है, चाहे मैं सही हूँ या नहीं हूँ, वो मुझे गुस्सा कोई भी बात का आ जाता है कि मेरी बात क्यों नहीं सुनते, एक समझ बात नहीं आती। शादी करने के बाद हम सब एक दूसरे को सब कुछ देते हैं, तन मन जो भी हो, सुख दुख, तो खुद की प्रॉब्लम हम दूसरों को बताने क्यों जाते हैं? जब दोनों के बीच में कुछ प्रॉब्लम होती है तो हम दूसरों को बताने क्यों जाते हैं? क्योंकि प्रॉब्लम तो हमारी है, तो दूसरों को बताने की क्या ज़रूरत है? चलो बताना कोई नहीं, मन हल्का होता है। वो प्रॉब्लम सॉल्व तो होने वाली है नहीं, जब नज़दीक आएंगे बात करेंगे तभी प्रॉब्लम होगी। तो किसी ने बोला था दो दिन पहले कि वो मुझे I love you नहीं कहते, ये मुझे मैसेज नहीं करते। तो मेरा ऐसा सोचना है कि अगर तुम जैसा करते हो उसके एक्सपेक्टेशन में आप वही सोचते हो कि वो मुझे ऐसे वापस दे, तो वो तो स्वार्थ हो गया ना, स्वार्थ हो गया। अभी मेरे लिए बोल रहा हूँ, मेरे खुद के लिए भी, पता नहीं मैं क्या बोल रहा हूँ, मेरा क्वेश्चन भी है, मैं, मैं खुद को भी आंसर दे रहा हूँ, तो खुद का स्वार्थ हो गया। फिर भी चलो किसी को वो भी प्रॉब्लम है कि चलो मैं तो प्यार करता हूँ या करती हूँ, तो मुझे रिटर्न में क्या मिलता है? तो जो प्यार आप करते हो और जो प्यार करते हो उसमें जो सुख मिलता है वही आपका खुद का प्यार है। तो आप ऐसे ही निस्वार्थ प्रेम करते रहो, आज नहीं तो कल वो सामने वाला भी समझेगा। सबको ये लगता है कि वो मुझे प्यार नहीं करता, वो मेरी, मेरे को फ़ोन का फ़ोन नहीं करता, मैसेज नहीं करता, कोई भी जहाँ भी जाता है बस उसके फ्रेंड के साथ या उनका खुद का जॉब या जो भी हो। यहाँ पर कुछ उल्टा हो रहा है, कॉल करता हूँ, मैसेजेस करता हूँ, अब इरिटेशन हो रहा है उससे कि कुछ ज़्यादा ओवर हो रहा है। तो जब हमारी खुद की माँ हमको थाली परोसती है तो वो भी भर के देती है। जो खाना है खा लो, जो नहीं खाना है वो रख दो, मेरा ऐसा मानना है। तो जितना प्यार मैं देता हूँ, जो चाहिए वो रखो, बाद में आगे छोड़ दो।
तो प्रॉब्लम शायद वहीं पे सॉर्ट आउट हो जाएगी। और झगड़े सबके घर में होते हैं, पर झगड़े के बाद शायद एक हग ही काफी है झगड़ा खत्म करने में।
नमस्ते सभी को। लास्ट मैंने परिचय शिविर किया, अ, उसके पांचवें ही दिन मैं बहुत रोई थी सर। और, अ, पहले ही जाके धवल को मैंने सॉरी बोला था मैसेज में। और, अ, ऐसा नहीं है कि मतलब एक ही गलती थी, गलती तो मतलब जब कोई प्रॉब्लम क्रिएट होती है तो दोनों तरफ से ही, अ, अमुक अंश पार्ट होता ही है दोनों ही साइड से। बट मैं मुझे, अ, शिविर के द-, बट मैंने ट्राई नहीं किया या फिर सिचुएशन से भागी मैं, तो वहाँ पे वो मुझे क्लियर हुआ और आखा मतलब पूरा पास्ट का फ्लैशबैक हुआ कि देख मु-, मेरी सारी गलती मुझे दिख रही थी कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे तू ये ऐसे कर सकती थी बट मैंने नहीं किया, यहाँ पे तू शांति से निपटा सकती थी बट नहीं किया। तो सारा मतलब मेरा दिख गया मुझे और मैंने, अ, एक्सेप्ट भी किया, ऐसा ही नहीं है। और, अ, गुस्सा तो दोनों को ही आता है और एक्सेप्ट भी करता है, सॉर्ट आउट भी हो जाता है, बट फिर से वही मतलब बार बार वो चीज़ होती है, तो फिर वो जो ट्रस्ट होता है वो थोड़ा सा ऐसा हो गया है कि अब दोबारा करे या ना करे। तो ये धवल को ज़्यादा मतलब है कि अगर मैं मतलब शिविर के बाद उसको मुझे मुझ में चेंजेस दिखे थोड़े, बट फिर भी वो सोचता है कि फिर भी फिर हो गया तो फिर हम मतलब ऐसी प्रॉब्लम हो गई तो, तो ऐसे क्वेश्चन उसको रहता है। तो मैंने बोला कि, अ, अभी एक बार परिचय शिविर फिर से आप कर लो, मैं भी करूँगी आपके साथ, और वहाँ पे भी बहुत सारे आपके क्वेश्चन मतलब आंसर्स मिल जाएंगे वहाँ पे। और, अ, मतलब मैं, मेरी उपलब्धि यही है कि मैं इनको, अ, शिविर के बाद बात की और मैं यहाँ पे ल-, अ, ले आई उनको, तो वही मेरे लिए बड़ी बात है और उन्होंने मान भी ली और यहाँ पे हम कर रहे हैं साथ में। तो एक साथ में रहने का डिसीजन है यही, इसलिए ही प्रयत्न कर रहे हैं, तो वही बड़ी बात है। अगर नहीं होता तो मैं क्यों बोलती उनको। तो मतलब मैंने भी कदम बढ़ाया है तो वो भी बढ़ा रहे और प्रयत्न कर रहे हैं कि हाँ मतलब डिसाइड तो कर लिया है कि साथ में जीना है, बट कैसे हैप्पीनेस के साथ और, अ, अच्छे से जिए, तो उसका ही एक चालू है अभी और आगे भी करना चाहेंगे। और, अ, इनको जो भी डाउट्स है तो मैं कहना चाहूँगी कि
अ, मैं प्रयत्न करूंगी और जीना है साथ में डिसाइड कर लिया है तो उसके ही बारे में ही मतलब गाड़ी चल रही है और चलती रहेगी। बस साथ ही चाहिए और सपोर्ट चाहिए बस। नहीं किया है पहले ही। सिर्फ यूट्यूब पे मतलब मेरे देखने के बाद उनको यूट्यूब पे लिंक दिया था और उन्होंने देखा था कुछ पार्ट्स, नौ दस पार्ट्स देखे थे उन्होंने।
हेलो, इनको माइक
यस,
आवाज कम। तो क्या आप मतलब जब आप शिविर में बैठे थे तो आप सही में शिविर कर पाए कि शिविर करते समय इन्हीं के बारे सोच रहे थे?
दोनों एक साथ हो रहा था क्योंकि थॉट्स आ ही रहे थे।
हम्म। तो आपको क्या लगता है कितना परसेंट आपका शिविर हुआ होगा?
मेरा, मैं मानूं तो अभी तो बोलना इजी है, अगर यहाँ से अब निकलता हूँ और जून में जो है हमारा दूसरा शिविर, तब तक मेरे में क्या चेंजेस
हम्म। नहीं, तो मेरा ऐसा मानना है, मेरा आशा आपको ये कहना है, देखो जो आपकी स्थितियां हैं उसमें हैप्पीनेस के साथ जीना अभी नहीं होगा, अध्ययन के साथ जीना होगा। तो इसके लिए अभी ये जो शिविर अभी आपका हुआ ये थोड़ा सा प्रॉब्लम को लेके साथ साथ हुआ, तो इस शिविर में आपका ये शिविर नहीं हुआ।
लेके हुआ था। हाँ
तो एक से आठ जून में आने के पहले आप एक परिचय शिविर पहले करो, और हो सकता है दोनों साथ में करो।
कर, हाँ मैंने वो सोचा है, हाँ मैंने वो ही सोचा है,
तो जब तक दोनों का स्टेट ऑफ माइंड डिसॉल्व नहीं हो जाएगा और हम एक नॉर्मल स्थिति में नहीं आएंगे तो एक से आठ जून भी नहीं हो पाएगा, क्योंकि सुनने के लिए एक स्वभाव गति चाहिए।
हाँ सही है,
हम प्रॉब्लम्स को लेके सुनते हैं तो प्रॉब्लम चलती रहती है, हम नहीं सुन, कंटेंट सुन के उसको विजुअलाइज कर पाना, उसमें निष्कर्ष ले पाना, उसको अपने में स्थिर कर पाना, अगली बात से कनेक्ट कर पाना, ये लगातार एक प्रोसेस है।
सही है, या
तो मन जब बहुत उद्विग्न है या किसी बहुत प्रॉब्लम में है तो हमारा सुनना नहीं होता है। तो ये अच्छी बात है कि उन्होंने इनिशिएटिव लिया, ये अच्छी बात है कि आपने सुन लिया, ये अच्छी बात है कि आपने अपने दिल की बात इस आ, सब लोग के सामने कहने की कोशिश की और हम इसी एक जगह में आ गए। अभी हम उस स्थिति में आ गए कि अब हम साथ चल सकते हैं। तो अभी एक परिचय शिविर दोनों साथ में करो, है ना, जहां भी संभव हो, जिसका भी संभव हो, है ना। और यदि इस बीच में डेट उपलब्ध नहीं है तो यूट्यूब से दोनों मिलके साथ देख के करो, एक घंटा चलाओ फिर चर्चा करो, एक घंटा चलाओ फिर चर्चा करो, जो भी तरीका निकले, लेकिन एक से आठ के पहले फिर से शिविर करो, है ना। हम सब की ओर से, महाराज साहब लोगों की ओर से आप सबको खूब शुभकामनाएं।
Thank you. और अभी तो हम, मेरे और इनके माँ बाप को पता नहीं है, हम दोनों यहाँ पर बिना बताए आए। मैं बोला मैं कहीं और जा रहा हूँ थोड़ा बिजनेस के रिलेटेड, तो फिर भी यहाँ हूँ।
बहुत बढ़िया। हम्म। बहुत बढ़िया। हम्म।
मेरा एक क्वेश्चन था, दो दिन से वही घूम रहा है दिमाग में, वो पूछना चाहता था। मैं मेरा दृष्टिकोण चेंज करके मैं वो क्वेश्चन का आंसर ढूंढ रहा हूँ, शायद गलत भी हो सकूँ। जब आपने वो हिजड़े वाली बात की थी, बराबर है, तो हम, मेरा शरीर पुरुष में है, लड़की का शरीर स्त्री में है, बराबर। जब हिजड़े का शरीर आधा पुरुष है और आधा स्त्री है, तो मेरे में तो सिर्फ पुरुष का ही भाव है और लड़की में सिर्फ स्त्री का भाव है। तो जब हिजड़े में देखते हैं तो उनमें तो दोनों का भाव है।
ऐसा नहीं, मेरी जितनी जानकारी है पुरुष मतलब ऐसे ही कितना ही है बस कि जैसे किसी का हाथ पूरा नहीं बना, किसी का पैर पूरा नहीं बना, ऐसे लोग रहते हैं ना, किसी के हार्ट में छेद है तो हार्ट पूरा नहीं बना, तो किसी के जो प्रजनन अंग है वो नहीं बने, तो पुरुष के रूप में प्रजनन अंग में कोई कमी रह गई तो पुरुष ही है, वो स्त्री नहीं।
आधा।
स्त्री में मतलब लड़की के रूप में प्रजनन तंत्र में कोई वीकनेस रह गई, कमी रह गई, तो हिजड़ा भी स्त्री पुरुष ही होते हैं, आधे स्त्री आधे पुरुष नहीं होते।
Okay okay, thank you.
हाँ जी, खूब बढ़िया, धन्यवाद। और आगे
भैया एक शेयरिंग थी मेरी,
हाँ
भैया की शेयरिंग से मुझे याद आया तो करने का मन कर रहा था। ऐसी ही सेम प्रॉब्लम मेरी थी और मैं डेढ़ साल से नहीं रह रहा था वाइफ के साथ, वो अपने घर थी, मैं अपने घर था। भैया के जब मैंने यूट्यूब पे देखे थे वीडियोस तो तीन महीने तक लगातार ये अपने आप में समीक्षा होती रही और कि क्या मैं गलत हूँ या वो गलत है। तो बाद में ये समझ में आया कि शॉर्ट आउट कर लो, साथ चलते हैं, जो भी स्थितियां रहें। और उसके बाद जो जर्नी स्टार्ट हुई ना, वो असली जर्नी थी। तो भाई से मेरा एक ही कहना है कि लगे रहो, शॉर्ट आउट हो जाएगा।
हेलो, अब तो तुम सीनियर हो, सलाह दे सकते। हाँ जी।
इंद्र सिंह वाघेला, गांधीनगर। दो शिविर किए हैं। मेरा जन्म एक किसान के कुटुंब में हुआ है। मेरे जीवन में शिक्षक का योगदान बहुत रहा है। मैं तीसरी कक्षा से इंजीनियर हुआ, तब मेरे चाचा के घर रहा था, वो टीचर थे। मैं गुजरात की एक बहुत अच्छी स्कूल है गांधीनगर में, सीएन विद्यालय, उसका स्टूडेंट रहा हूँ। बहुत अच्छी स्कूल थी। उसके शिक्षकों ने मुझे बहुत प्रेम दिया था, इसलिए मैं शिक्षक को का ऋण भी नहीं उतार सकता हूँ। सर्विस पूरी की, सर्विस में भी बहुत अच्छे अनुभव हुए। सत्य की ताकत को मैंने देखा है, मैंने सत्य से काम किया है, मुझे कोई तकलीफ नहीं हुई। मेरा बहुत अच्छा ग्रुप बना हुआ था और कई जगह ऐसा था कि जो भैया बोलते थे ना भागो, ऐसा मेरा खौफ था, मगर मैंने सत्य से काम किया था, बहुत अच्छा काम किया। मैं आज उसके लिए गौरव कर सकता हूँ। मगर काफी कुछ मैंने देखा भी नहीं था। मानव क्या है, फैमिली क्या है। फैमिली के लिए मैं बहुत नसीबदार हूँ। मेरे घर में चार बेटी साथ में रहती है। पता नहीं था शिविर किए, दूसरे बहुत बड़े शिक्षक आज मिल गए हैं, तो सोम भैया का मैं बहुत ऋणी हूँगा। और मेरी पोती है कि भांजा है, उसको मानव बनने के लिए मैं हेल्पफुल रहूंगा। और एक बहुत बड़ा कुटुंब मुझे मिल गया है, उसके लिए मैं ये सबका आभारी हूँ। ये शिविर करने में जो जो व्यक्ति का योगदान है वो सबका मैं आभारी हूँ। नमस्कार।
नमस्कार, मैं बी एस मोरी पुलिस विभाग से हूँ, सूरत में रहता हूँ और मेरी जॉब नवसारी है। ये शिविर के बारे में जो भरत भाई अभी चले गए, यहाँ नहीं है, भरत भाई और दया बहन, वो हम लोग व्यवसाय में आने के पहले से मित्र थे। तो डेढ़ साल से मेरे पीछे लगे थे कि आप एक बार परिचय में आ जाओ, परिचय में आ जाओ। फिर नवसारी के अंदर जब सुरेश भाई और मीनू भाई सब लोग आए, बच्चियाँ भी थी, उस टाइम पे मुझे बुलाया कि आप दोपहर को इधर आओ, थोड़ी देर ब्रेक रहेगा तो उसमें मिल के जाओ और खाना वाना खाएंगे। मैं गया तो सही, मगर उस दिन भी कुछ फास्ट था तो खाने का सौभाग्य प्राप्त नहीं हुआ। फिर उसके बाद मानवी की जो शिविर थी उसके लिए भरत भाई ने मुझे बोला कि आप फैमिली के साथ आओ। मैंने छुट्टी भी रखी मगर नहीं हो पाया, छुट्टी नहीं मिली। उसके बाद मैं ये शिविर के लिए सब बोल रहे थे आप तो परिचय नहीं किया है, नहीं किया है, तो इस शिविर में आपको पता नहीं चलेगा। फिर मैंने बोला कि भाई मैंने छः सात एपिसोड परिचय का ऐसे ऑफिस में काम करते करते सुना है, कहीं घर पे सुना है, पूरा तो नहीं सुना, टोटल तैंतीस है। तो उसमें कुछ कुछ चीज़ें। और दूसरा लास्ट में उसने ये बताया कि आदरणीय नागराज जी उसकी जो यात्रा है वो अमरकंटक से शुरू की थी। और मैंने बोला बुक में पढ़ने में कितने पेज हो गए, तो बोला तुम पता नहीं चलेगा। तो उसने बोला तैंतीस सौ पेज है। फिर मेरे दिमाग में एक बात क्लिक की, अमरकंटक जो है नर्मदा जी का उद्भव स्थान है और उसकी जो परिक्रमा होती है पूरी वो तैंतीस सौ किलोमीटर की है। तो वो बात ने मुझे कनेक्ट किया, क्योंकि मैं बार बार उधर नर्मदा किनारे कहीं ना कहीं जाता रहता हूँ आश्रमों वगैरह में। तो फिर मैंने बोला कि हम चलेंगे। यहाँ जो आया तो मेरे अंदर जो पुराना मैं है, धन बल पद रूप सभी चीज भोग के भी आया हूँ, सभी कुछ है भी। फिर वो मैं छोड़ के जब तक आपके अंदर जो मैं है उसको आप नहीं ढूंढोगे तब तक आपका कुछ होने वाला नहीं है। आप जो मैं ढूंढने के लिए पहले सब बोले थे कि भाई ये छोड़ दो वो छोड़ दो, सभी धर्म ने कुछ न कुछ दिया है, भैया जी ने बताया, मगर जब तक कुछ छोड़ के सामने कुछ मिलता नहीं है या तो उसके साथ साथ कुछ मिलता नहीं है, तब तक आपकी यात्रा अधूरी रहती है। मेरी और भरत भाई दोनों की स्थितियां पैरेलल चलती है, उसका भी जो है वही मेरा हाल है परिवार में सब में। तो कल हम बैठे थे तो बोल रहे थे कि हमारे पास गाड़ी है, मकान है, पैसे है, सब कुछ है, फिर भी कुछ नहीं है। तो जो कुछ नहीं है, क्या नहीं है, वो ढूंढने के लिए, वो पाने के लिए, उसके लिए जो शिविर है, मुझे ऐसा लगता है कि मेरे को वो आगे की यात्रा में मदद में मिलेगी। मेरा तीन साल पहले मैं कुछ प्रकृति की और भी थोड़ा प्राकृतिक खेती में गया। मेरे पास साठ पैंसठ गाय भी है गांव में, भतीजा वगैरह सब संभालते हैं। तो सब दो तीन मकान, गाड़ी, बंगला सब बना लिया। उसके बाद में ऐसा लगा कि जो आनंद आता है वो प्रकृति में ही आता है। इसलिए ये जो यहाँ जो सोमभाई ने जो बताया कि अस्तित्व जो है, सह अस्तित्व है, सभी को अपनी उपयोगिता, पूरकता परस्पर में प्रमाणित करनी है, उसी को जीवन कर। मेरा 2010 के अंदर एक्सीडेंट हुआ था, उसमें मेरी पत्नी जो है वो शांत हो गई थी। उसके बाद में मेरा बच्चा उस टाइम पे छः महीने का था। तो तीन लोग मेरे घर पे रहते थे, भाभी रहती थी, बहन रहती थी, एक भतीजी रहती थी। फिर भी बच्चे को संभाल नहीं पाती थी। फिर तय किया तो वो उसके देहांत के बाद में चार महीने के बाद ही मैं अभी जो मेरी पत्नी है उसको तुरंत लेके आया, क्योंकि ये चार लोग नहीं संभाल पाते थे। चार बच्चे थे, कंडीशन थी कि पांचवा बच्चा मेरे को नहीं चाहिए। उसने स्वीकार किया। आज दस साल के बाद में अभी मुझे यहाँ आने के तीसरे दिन के बाद में मैंने फ़ोन किया उसको, क्योंकि मैंने कंडीशनल को मेरे यहाँ लेके आया था, और उसने जो मेरे पूरे परिवार के लिए जो प्यार दिया वो बिल्कुल अनकंडीशनल दिया, बिल्कुल अनकंडीशनल। मेरा इतना जो होदा है, पद है, पैसा है, मैं उसको नहीं समझ पाया। बस यही बताना चाहता हूँ कि मेरे अंदर का जो मैं था वो मैं को नीचे बैठा दिया और मैं क्या हूँ वो दर्शन कराया। उसके लिए आपका सबको वंदन, प्रणाम, धन्यवाद।
अ, नमस्ते भैया, अ, मेरा नाम यश है, मैं विसनगर से हूँ। अ, मैंने सबसे पहला परिचय से भी 2017 राजकोट से किया था, आत्मीय से। तो उस टाइम पे इतना मतलब कनेक्ट नहीं कर पाया था, मतलब, अ, पूरा समझ में आ गया था, लेकिन चालू कहाँ से करना था ना, वो कुछ मतलब आइडिया ही नहीं आया था उस टाइम पे। और जब ऐसे गुजरात में फ्रिक्वेंटली शिविर होना शुरू ना, तो लास्ट मैंने मांडवी में किया, तो उसके बाद में मतलब पूरा आइडिया लग गया कि अब करना क्या है और चालू भी कहाँ से करना है। तो ये, ये जो, अ, अध्ययन शिविर था अपना, तो उसमें सबसे टर्निंग पॉइंट जो मेरा रहा, तो वो जो ट्रांसजेंडर वाली बात हमने छेड़ी थी कि उनकी एक फिजिकल हैंडीकेप की वजह से हम लोगों ने उनको समाज से दूर कर दिया। और वो जिस नाम से हम उनको बुलाते हैं वो भी एक गाली है। मतलब अनजाने में कितनी बड़ी गलती हमने की है। तो ऐसी कई कितनी सारी गलतियां होगी जो हम अनजाने में अभी करे ही जा रहे हैं। तो इसको पूरा जानने की जो अभी तलब जो बढ़ी है वो मतलब बहुत मतलब मुझे अच्छा लग रहा है कि पूरा जानना ही है मतलब मुझे ये सब। और भैया दूसरे नेक्स्ट जो मानव व्यवहार दर्शन है उसके लिए जो सबसे बड़ा सस्पेंस मेरे लिए अभी बना है वो है कि जड़ परमाणु विकास पूर्ण जीवन परमाणु कैसे बना। Thank you भैया, thank you Vinu काका, thank you विजय भाई, thank you भैया।
नमस्ते भैया, नमस्ते ऑल। मैं मेरा शेयरिंग करूँ उससे पहले मैं बता दूँ कि मुझे लगा ऐसा कि भैया तो सबको कंटेंट इतना ज़बरदस्त बताते हैं कि पूछो ही मत, पर मुझे मुझे लग रहा है कि यार कंटेंट कहीं ना कहीं हम मतलब हम सब बोलना गलत है, पर गलत कोई गलत ले रहा है, मतलब मुझे ऐसा अंदर से लगा, मतलब कहीं भी कोई भी सूत्र कहीं भी लगा दो, अयोग्यता से प्रभावित नहीं होना, मतलब कुछ भी ऐसा। <laughs> और वो बहन ने बताया था कि मैंने घर जाके छोड़ दिया कि कॉस्ट्यूम जिंदा रहने में आता है तो मुझे नहीं करना है, मतलब ऐसा क्यों, मतलब ऐसा कभी भी भैया ने बोला कि प्रिय इतला पे सील मार दो और जीने में लग जाओ, मतलब भैया डिफ्रेंशिएट करना चाहते हैं कि जिंदा और जीना क्या है, मतलब तो ऐसे मुझे बात है ना, सब लोग थे तभी बतानी चाहिए थी कि ऐसा करना चाहिए, मतलब वो ऐसा ही है, मतलब छोड़ना नहीं है, हम जिंदा है, अच्छा लगता है, करना है, वो अपने आप हैंडल हो जाएगा कि हम, हम जब जीने में आ जाएंगे वो अपने आप हैंडल हो जाए। मतलब मुझे पानी पूरी खानी अच्छी लगती है, बंद नहीं कर देनी है, पर हाँ हाँ ऐसा है, मतलब समझ लो पहले बात क्या हो रही है, ऐसे कूद मत जाओ कहीं भी, ऐसा मैं बोलना चाहती हूँ। मतलब अच्छे से समझो फिर एक्शन में लाओ, ऐसा मैं मेरा एक, एक ही सेंटेंस में बताओ कि एक्शन में तभी लाओ जब पूरे समझ लो ऐसा। तो अब मैं मेरा बताऊँ तो मैं जब रात को इधर आई मतलब गोष्ठी में, तब लो, सब लोग बोल रहे थे कि घर जाके क्या करना है, मतलब क्या पढ़ना है, कौन सी बुक पढ़नी है। तो मुझे मैंने सोचा कि यार मैं ये सब तो ठीक है, ये मेरे सेकंड प्रायोरिटी में है, पहले तो मैं ये सोचूंगी कि मुझे कब करना है, मतलब मेरा तो पूरा दिन ही शेड्यूल टाइट है, मतलब सुबह उठो, खाना बनाओ, ऑफिस जाओ, ऑफिस से आओ, फिर से खाना बनाओ, खाओ, थोड़ी देर घर पे बात करो, इधर बात करो, फोन करो, फिर सो जाओ। मतलब मुझे तो पहले ये करना है कि टाइम कहाँ निकालना है मुझे अपने लिए। वो मुझे बात आई फिर <laughs> वो तो है ही। मतलब ऐसे करके मुझे अध्ययन तो यार मैंने घोषित कर ही लिया है, फिर आर पार तो करूँगी इसको मैं। Thank you भैया।
नमस्कार, चेतना पटेल विसनगर से हूँ। बचपन से ही ऐसे लगता था कि कोई ऐसी अद्भुत शक्ति है जो हमें चला रही है, लेकिन पता नहीं चलता था। धार्मिक या ऐसे कुछ सुना सुना हुआ सब सुनते थे, लेकिन प्रमाण नहीं मिलता था। लेकिन अच्छा, ऐसे लगता था कि कुछ अच्छा करे तो कुछ अच्छा होता ही है। और धीरे धीरे ऐसे हुआ कि ट्वेंटी इयर्स मेरा बच्चों के साथ स्कूल में और कॉलेज में जॉब में निकले। लास्ट फाइव इयर्स में ऐसी कुछ घटनाएं हुई जो मैं शेयरिंग करना चाहती हूँ कि एक दिन मेरे एक रिलेटिव का फ़ोन आया कि समर्थ में से गोविंद भाई आपको मिलना चाहते हैं। मैंने सोचा कौन है गोविंद भाई, पता नहीं, गई मैं वहाँ मिलने। तो डायमंड सेक्टर है, तो गुजराती में बोलते हैं कारखाना, और कारखाने की जो एक मेंटल इमेज थी होगा, मेरी तो अच्छी वाली जॉब थी यूनिवर्सिटी में थी और एम सी थी मैं। फिर वहाँ मैं गई तो उन्होंने बोला कि आप आओ, आपका जो नेचर है वो हमारे लिए एक यूनिट बन रहा है बहनों का, तो हमें आपके जैसी कोई बहन की ज़रूरत है। तो मैं सुनने के खातिर सुन रही थी। उन्होंने बोला दस दिन आओ और एक विजिट तो करो। तो मैंने सोचा कि चलो घूमना फिरना हो जाएगा। तो दस दिन मेरी कॉलेज में छुट्टी ली और वहाँ चली गई। फिर वहाँ एक यूनिट देखा मैंने जहाँ सिर्फ बहनें ही थी, और वो वो बहनें थी जिनका कोई एजुकेशन लेवल नहीं था और बहुत पिछड़े वर्ग में से आ रही थी, या उनको इकोनॉमिकल नीड इतनी थी, या उनको समझने वाला कोई नहीं था। तो मुझे लगा कि चलो मुझे कुछ सेवा का कोई काम मैं ढूंढ रही हूँ वो मुझे मिल जाएगा। तो मैंने घर पे बताया भी नहीं और जॉब मैंने छोड़ दी यूनिवर्सिटी की और डायमंड सेक्टर में चली गई। एक साल बस ऐसे गया, सबको समझ नहीं गया। लोगों को लगता था कि मैं जॉब कर रही हूँ, लेकिन एक्चुअली मैं मेरा लेसन कर रही थी। पता नहीं चला कि मेरा परिवार इतना बड़ा हो गया। कई बच्चियों ने, कई बहनों ने मुझे माँ की उपमा दे दी, बड़ी बहन की उपमा दे दी। मैंने भैया से अभी चार दिन पहले एक शेयरिंग की थी। एक छोटी बच्ची मेरे पास आई, बोली कि मौसी कुछ करो। मैंने बोला क्या हुआ बेटा? मम्मी सुसाइड करने वाली है, ये देखिए चिट्ठी। बच्ची के हाथ में चिट्ठी थी। और लास्ट फाइव इयर्स में मेरे साथ एक छठी बार घटना हुई थी कि ऐसी सुसाइड की घटना मेरे सामने आई। तो मेरा होश हवास चले गए कि ये क्या हो रहा है। मैंने बोला कि मम्मी को पता है कि नहीं, मम्मी को नहीं पता कि मेरे पास चिट्ठी है। मैंने कहा ठीक है। वो इतनी घबराई हुई थी, तब मुझे अंदर से एक द्वंद हुआ कि ऐसा क्यों होता है, अच्छा जो भी होता है, लेकिन अब मेरा रोल क्या है।
तो काफ़ी सारा कुछ मिला, मेंटरिंग किया, काउंसलिंग किया और बात बन गई। लेकिन कभी-कभी ऐसे लगता है कि खुशियाँ जो है हमारे भीतर ही है, लेकिन जब ढूंढने जाते हैं अधूरापन महसूस होता है और ऐसे लगता है कि जैसे नौ स्थापित मूल्य और शिष्ट मूल्य जो है हम बोलने के लिए बोलते थे, लेकिन अब जीने की जो परिभाषा अभी मिली है कि विश्वास, भैया ने बताया थी कि 80 साल की यात्रा के लिए हम क्या तैयारी करते हैं, जब एक घंटे के लिए, एक घंटे के लिए किसी को मिलने जाते हैं तो कितनी तैयारी करते हैं, तो तभी पता चला। और एक सम्मान का जो सूत्र उन्होंने दिया कि कुछ भी हो तो मैं अपना एक्शन या इंटेंशन देख लेती हूँ अपनी परिभाषा में, लेकिन किसी ने एक्शन किया तो उसका इंटेंशन तो मुझे दिखता ही नहीं है, और वहीं मैं थाप खा जाती हूँ, धोखा खा जाती हूँ, और वहीं से मेरे संबंध अपने आप से और दूसरों से बिगड़ने शुरू होते हैं। और बस कुछ बिगड़ा नहीं है, संभल सकता है, अपने को संभलना है, नए मूल्यों में जीना सीखना है, बस इतना ही कहूँगी। Thank you.
Hello hello okay Bijal Suthar from Vadnagar. मेरी uh, अब क्या बताऊँ, इतनी बड़ी कंटेंट है, पता नहीं चल रहा है। ऐसे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है फैमिली में या जॉब में, सब अच्छा चल रहा है, पर कुछ कुछ चीज़ें मुझे ऐसी लगी जो मेरे में काम करने की ज़रूरत है। लाइक uh, मेरा रिएक्शन में कुछ नहीं आता है, मैं सबको बताती हूँ, कभी गुस्सा आता है, कभी कुछ अच्छा नहीं लगता है, सामने वालों को कभी नहीं बताऊंगी कि ये अच्छा नहीं लगा, गुस्सा है, पर अंदर ही अंदर दो तीन दिन तक ये बात चलती ही रहती कि ऐसा क्यों, ऐसा क्यों। परिचय शिविर के बाद वो पूरा ख़त्म हो गया, वो मेरी उपलब्धि है कि हाँ उसने कुछ किया है तो वो उसका मामला है, मैं मेरा सोचूंगी। सेकंड, अध्ययन के बाद जो पता चला वो है सम्मान का, मुझे बहुत अच्छे से वो क्लिक हुआ है कि मैं गलती करती हूँ तो मैं ऐसा सोचती हूँ कि जानबूझ के नहीं की, मुझे अच्छे से समझाया।
और जो विचार है वो हमारे समझ और मान्यताओं की अभिव्यक्ति है। तो पहले खुद पे ही काम करना होगा कि हम क्या समझ रहे हैं, हम क्या मान रहे हैं, और फिर यह यात्रा शुरू होगी। Thank you, thank you all.
Hello, आ, मैं आकाश सूरत से। आ, पिछली बार की मेरी उपलब्धि जो थी वो थी कि संबंधों में ही सुख है। और ये बार की जो उपलब्धि है तो बड़ी कम उम्र में पता चल गया था कि रुपया ही सब कुछ नहीं है, डॉलर और पाउंड भी एक चीज़ है। तो फिर मैंने धंधा, अ, जो भी ऑनलाइन बिजनेस शुरू किया वो, अ, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म स्टार्ट किया 2011 में और पैसा कमाना स्टार्ट कर दिए, वो सब कुछ कर दिया। फिर कब कल पता चला कि स्वधन की वो सब की परिभाषा जब पता चल रही थी तो सोम भाई यहाँ बता रहे कि भाई इन्वेस्टमेंट, ब्रोकरेज, वो सब का, आ, वो सबसे जो भी पैसा मिल रहा है वो स्वधन नहीं है। मैं बोल रहा हूँ सही है, हाँ फोन में देख रहा हूँ, हाँ बिटकॉइन का प्राइस सिक्सटी थाउजेंड डॉलर्स हो गया, वाह। तो यहाँ पे आपको सुन रहा हूँ और फिर भी अभी अंदर तो वही है कि भाई वहाँ से जहाँ जहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया है वहाँ से कुछ ना कुछ पैसा मिलता रहा है। स्वधन परिभाषा धीरे धीरे समझ में आ रही है, तो देख रहे हैं कि आ, कैसे पूरा एक अंदर आ जाए। फिर दूसरी बात जो यश ने बताई, हम लोग, आ, रूम में गोष्ठी कर रहे थे और धूमिल कर एक दूसरा लड़का है, वो, वो दिन अवेलेबल नहीं था। अपने हिजड़ों के बारे में बताया तो बात ये हो रही थी कि क्या है क्या नहीं, वो डिस्कशन हो रहा था। वो लड़का जब अपनी बात रख रहा था तो वो हिजड़ा शब्द यूज नहीं कर पा रहा था क्योंकि वो पूरा दिन नहीं था, और वो, वो दिन सुबह को मैं भी, मैं भी वही कंडीशन में शायद था, वो नहीं यूज कर पा, वो, वो बोल रहा था लेकिन वो वर्ड नहीं यूज कर रहा था। मैंने बोला क्या हो रहा है, बोल रहा है कि नहीं उसके लिए कोई दूसरा वर्ड है। मैंने बोला वही वर्ड है ब्रो, शब्द वही है, लेकिन हमने बचपन से अपने प्री कंडीशनिंग से कब डीप रूटेड अपने अंदर हो गए वो पता नहीं चला कि हम कुत्ता गधा बंदर सबको बोलते हैं, हमको पता ही नहीं चला कि ये बात कब अपने अंदर आ गई जो गाली है, जो कि गाली नहीं है, जिसको हम गाली समझ नहीं रहे। तो ये सारी चीजें थोड़ी थोड़ी पता चल रही थी कि हम कंडीशनिंग में कहाँ कहाँ पे कम हो रहे हैं। सेम चीज, जैसे कि फैमिली में हम होते हैं सेक्स एजुकेशन की बात करें तो फैमिली में हम फिल्म देखते हैं, चलो शाम को कभी वीकेंड में हम घर पे बैठ के मूवी देखते हैं तो आ, पूरी फैमिली साथ में होती है और मम्मी पापा दस फीट दूर। आ, फिर हमारी आ, एक मूवी शुरू होती है, मूवी के बीच में जब भी आता है तब आ, कोई सीन आता है, थोड़ा सा ही इंटेंस सीन आता है, अचानक पापा को पता चलता है कि उसको सोसाइटी में से कोई बुला रहा है और मम्मी को तभी याद आता है कि सिलेंडर का, आ, सिलेंडर चालू रह गया है और फिर हम मतलब वो मूवी बंद कर देते हैं, फिर आगे बात नहीं होती, वो कुछ भी छोटी सी बात नहीं होती, बचपन से ये डिफरेंस चल रहा है। तो वो सब सारी चीजें ऐसे ऐसे पता चल रहा है कि ये सारी डीप रूटेड है, डीप रूटेड है और कहीं ना कहीं हमको आ, आ, मतलब आगे बढ़ने से रोक रही है। आ, तीसरी कुछ चीज थी तो सही, लेकिन अभी भूल गया हूँ, तो I guess that's it. मेरी उपलब्धि, हाँ ये, ये बात से जो उपलब्धि है वही है कि मुझे पैसों के बारे में समझना है कुछ। आ, मैं बुक्स पढ़ता रहता हूँ, किसी ना किसी से मिलता रहूँ, जो भी बड़े लोग हैं, आ, कि आप अभी क्या समझ रहे हैं, जब आप यंग थे तब आप पैसों के बारे में क्या समझ रहे थे, अभी क्या समझ रहे हो, कहाँ पे बाउंड्री ड्रॉ करनी है, तो वो सारी चीज़ें समझने में आ रही है। तो, um, yeah that's it, thank you so much everyone, आपने सबने हेल्प की। या।
मेरा हेलो, मेरा नाम रणधीर हरियाणा से और मैं खेती करता हूँ। ये जो पैसों की बात है इसका महत्व तो एक इंसान ही समझ सकता है, क्योंकि बचपन में जब होते थे तो हमको जूती मिलती थी, चप्पल डालने के लिए, तो एक एक महीना हम डालते नहीं थे, क्योंकि जब टूट गई तो एक साल बाद ही मिलेगी। और आजकल बच्चों को क्या होता है, एक चीज़ मांगते तो दस चीज़ें आती हैं। तो कोई भी चीज़ सोम भैया जो दे रहे उसका महत्व जब तक हम नहीं समझेंगे तो आगे समझ भी नहीं पाएंगे। और दूसरा, शायद मेरी भाषा में आपको समझ नहीं आएगा <laughs> तो, तो दूसरी ये है, कल जो विषय चल रहा था वो इसका ब्याज का, तो ब्याज का महत्व मैं ही समझ सकता हूँ, क्योंकि चार साल पहले मैं एक सिस्टम आई थी, मैंने ढाई लाख रुपए ब्याज पे लिया था और आज तक सिर्फ मैं उसका ब्याज ही दे रहा हूँ, क्योंकि मेरी खेती में इनकम सिर्फ चालीस पैंतालीस हज़ार होती है और एक साल की इनकम चालीस, ब्याज भी चालीस पैंतालीस हज़ार होता है। तो ये चल वो देने वाला तो नहीं समझ पाएगा, लेकिन अपनी भावना सबकी होती है। तो मैं सोचता हूँ कि किसी तरह करके उसका कर्ज उतार के तो मैं अपना कुछ आगे करूँ, लेकिन कर नहीं पाता, क्योंकि खेती का तीन एकड़ ज़मीन है और शादी शायद मेरी नहीं हुई, क्योंकि हरियाणा में क्या चाहे तो सरकारी नौकरी हो या फिर दस एकड़ ज़मीन हो, उसकी शादी होती है, नहीं शादी नहीं होती, क्योंकि वो जो लड़की माँ बाप वही देखते हैं मेरे बेटी को कैसे खिलाएगा ये।
वो ये देखते भाई यार नौकरी है तो वो खिलाएगा या इसका ज़मीन है वो ठेके पे दे के खिला देगा इसको। तो ये दो स्थिति हरियाणा में बहुत ज़्यादा है और हरियाणा में दिखावा बहुत ज़्यादा है। एक अपनी हर स्थिति को दबा के हम ये दिखाना चाहते हैं कि हम बहुत बड़े हैं। और सोम भैया तो उधर की, हमारे उधर की, इनको तो पता ही है तो युद्ध की एक पृष्ठभूमि रही है तो गुस्सा कुछ ज़्यादा ही रहा है। और मेरी स्थिति ऐसी रही है कि मैं बचपन में बहुत लड़ाकू था और कबड्डी का मैं एक अच्छा प्लेयर था और एक रेसलर था। मैं रेस का आ, मैंने स्टेट लेवल पे किया था। उसके बाद मेरे पास पचास हज़ार रुपये नहीं थे, इसके बाद मैं निकाल दिया गया था। और दो हज़ार दो हज़ार में मेरा फौज में सिलेक्शन हुआ था और मेरे छोटे भाई उसका हुआ था। तो हमारी स्थिति बनी थी एक खेती करेगा और एक फौज में जाएगा। तो उसमें स्थिति, क्योंकि मैं आवारा थोड़ा ज़्यादा था तो घर वाले बोले घर की स्थिति तो भाई छोटे जानता है तो ये फौज में जाएगा, तूने खेती करनी है। तो खेती करता करता कुछ फिर ऐसे तत्वों से लगे जैसे मैं नशा वगैरह, क्योंकि उधर बहुत ज़्यादा है नशा, पंजाब का एरिया है, कुछ अपना पाकिस्तान का बॉर्डर भी लगता, क्योंकि हमारे से ढाई सौ किलोमीटर बॉर्डर पड़ता, हम जाते रहते थे पहले। अब तो चलो कंटीले तारे लगी और लगी, जब हम पंद्रह साल का सोलह साल का तो हम पार भी कर जाते थे उसको बॉर्डर को, तो मिला नहीं। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो दो हज़ार सात में मैं राजीव दीक्षित से कुछ प्रभावित हुआ, उनसे मिला, तो दो हज़ार दस तक मैं नशा छोड़ चुका था। उसके बाद मेरी जर्नी ऐसी चलती रही। फिर राजेश बहुगुणा जी है, सोम भैया तो अच्छी तरह उनको जानते हैं, उनसे मुलाकात हुई दो हज़ार चौदह में। उसके बाद पवन गुप्ता जी है, उनका मैंने शिविर किया, वहाँ से मेरी जर्नी थोड़ी सी हुई। वो परिस्थिति ऐसी बनती गई कि शिविर सोम भैया के मैंने दो शिविर की है, एक दीपक भैया, वो क्या नाम उनका, तो दिल्ली एजुकेशन में है, उनका शिविर किया था मैं उधर चाइल्ड वाला था पीछे। उस बार कोरोना काल आ गया था तो अपना वो दिल्ली वाला ग्रुप था वो छूट गया था। अभी उनका मैसेज आया, आपने बोला था भाई वो, लेकिन दस अप्रैल को मैं हाजिर कौन नहीं हो सकता, क्योंकि उसी टाइम खेत का कार्यक्रम कार्य होता, गेहूं कटना, चने निकालना, वो सारा। तो फिर मेरी कोशिश है कि अप्रैल में दो दिन तो मैं जरूर शिविर में आऊँगा, जब जीवन क्रिया होती है। <laughs> जीवन क्रिया पे मैं अभी अटका हुआ हूँ, क्योंकि जब मैं जीवन क्रिया करता हूँ ना, सोचता हूँ, मैं भैया को और कुछ भी नहीं सुनता आइडियो, मैं जब भी खेत में जाता हूँ मेरे पास एक रेडियो, उसमें लगा के जीवन क्रिया सुनता रहता हूँ। और जब वो पाँच पे जाने का टाइम आता है ना, उस टाइम फिर उठक जाता हूँ। उसके बाद फिर वही वही चली रहा। फिर मैं ये सोच रहा हूँ मैं जीवन क्रिया करूँ जितनी बार हो सके, तो उसके बाद इसको सोचने का और उसका करने का आगे करूँ। तो जर्नी भी ऐसी चलती रही। बाकी सोम भैया का साथ मिला है तो शायद इसको आगे करेंगे। एक अभी मेरे को भैया ने बताया था, बीकानेर के पास कोई अध्ययन करता है, हाँ? हाँ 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 हाँ। तो शायद मेरे से 200 किलोमीटर के आसपास पड़ता है तो मेरी कोशिश ये रही कि मैं वहाँ जाके अध्ययन करूँ, क्योंकि हाँ क्योंकि यहाँ आने का मैं यहाँ का भी आपको बताऊँ, मेरे पास थे पच्चीस सौ रुपया, जिसमें आठ सौ सत्तर रुपये की टिकट बनी है, कुछ और खर्चा। मैं ये सोच के आया था मैं शिविर में जाता हूँ तो कुछ नहीं दे पाता, लेकिन अब कल बार मैंने सोचा एक हज़ार रुपया जरूर दे के आऊँगा, तो मेरे दिल ने कहा तो एक हज़ार मैंने दे उसका खर्चा मेरे पास छः सौ रुपया बचा, छः सौ रुपये में टिकट है तो मैं अपने आप पहुँच जाऊँगा घर। और अभी मैं नहीं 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 जितना है। और अभी मैं सोच रहा था मैं बस में जाऊं या कैसे जाऊं, तो राहुल भैया का मैसेज आया भाई दो सीट खाली है, अगर कोई जाना चाहे तो। मैंने इनको कॉल किया तो ये बोले ठीक है कोई नहीं। तो हम ये सोचते हैं भाई अगर हम जिस जर्नी में निकले हैं ना तो उसमें रास्ते मिल ही जाते हैं। जैसे हरियाणा में कहा तो दारू करने वाला अगर रात को निकलता है ना तो उसको दारू पिलाने वाले मिलते हैं और पीने वाले तो उसको सुनने वाले मिलते हैं। अगर हम अच्छी जगह पे चलते हैं, अच्छे रास्ते पे चलते हैं, तो वहाँ पर सब, जैसे सोम भैया आप पूरा परिवार मिल ही जाता है। उधर महाजन परिवार है, उनसे मेरी बातें होती है, उनके घर भी गया हूँ मैं, उनसे गोष्ठियाँ होती है। तो ये तो एक सृष्टि का नियम है, हम जैसा जैसी सृष्टि है ऐसी दृष्टि रखेंगे ना तो सब कुछ होता रहेगा। धन्यवाद।
शत्रुंजय की छाया में आज आप सब माननीय सम्माननीय Som Tyagi जी के मई की प्रति यात्रा गुजरात के अंदर शायद चौथी शिविर चल रही है शायद। हाँ, निकोरा, पालीताना, मांडवी, बहत्तर जिनालय और वापिस पालीताना। आज इस शिविर के अंदर प्रारंभ के अंदर सात दिन पहले आया था, यहाँ से बराबर पीछे ही हमारा उपाश्रय है। धन्यवाद है कि ये आवाज वहां भी सुनाई देती थी, हमारे दूसरे मुनिराज वहां से ही सुन रहे थे। मगर आज आप जैसे युवान व्यक्तियों के जो अनुभव थे ना, यही इनकी फलश्रुति है। हाँ, शिविर की फलश्रुति क्या? एक दूसरों के पास में जुड़ना। हाँ, जब परिवार बिखर रहे हैं, हाँ, बाप बेटे की सुन नहीं रहा है, बेटा बाप का सुन नहीं रहा है, माता और पिता के बीच में भी दूरी पड़ी है, परिवार परिवार के सभ्य के बीच में दूरी पड़ी है। ऐसी परिस्थिति परिस्थिति के बीच में ये कार्य जो सम्माननीय नागराज जी ने एक नया तरीका, हैप्पीनेस कोर्स जैसा एक बातें दे करके, जो आज के जीवन के अंदर जो कुछ त्रुटि हो तो यही बड़ी त्रुटि है अभी। हाँ, हमारे भारत देश के अंदर ये देने का था ही नहीं पहले। घर के अंदर ये सहज आता था, मगर काफी सालों से जब से मैकॉले शिक्षण पद्धतियां यहाँ भारत के अंदर घुसी, उन्होंने सोचा कि ये भारत ऐसे हमसे खत्म नहीं होगा। कितना साल यहाँ रहे? 200 साल यहाँ राज किया ईस्ट इंडिया कंपनी में, जो कुछ भी थे वो। मगर जाते जाते उन्होंने सोचा कि इनको खत्म करने के लिए एक ही बात है हमारे पास, इनको तोड़ के चले जाओ। तोड़ने का जो तरीका है वो इसके अंदर घुसा के चले जाएंगे ना, तो आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों ये भारत ऐसे ही खत्म हो जाएगा। ऐसा सोच के वो निकल गए। मगर रण के अंदर मीठी विरड़ी जैसे ऐसे भी सतपुरुष से बहुत सारे बैठे हैं, अब अपनी सोच से वो दे रहे हैं सब। इसके अंदर नगराज जी ने भी जो कुछ भी जीवन विद्या, जीवन परिचय अभी ये चल रहा है, परिचय से भी कौन सी है? हाँ, जीवन अध्ययन। हाँ, एक के पीछे एक जो इनका एक नहीं है इनका। हाँ, आगे जाते जाते शायद मेरे ख्याल से अठारह है, कितने हैं सब? हाँ, अठारह विषय के ऊपर एक के पीछे एक के पीछे एक देते रहे। Som Tyagi जी ने एक बात तो पक्का है, हाँ, वाणी में बोलने से नहीं आता, जब वर्तन खुद के जीवन के अंदर रहता नहीं, इसलिए तुमको सबको फील हो रहा है ये सब मालूम पड़ रहा है। हाँ, सोम जी के जीवन के अंदर ये खुद की धारा जो चल रही है आचरण के अंदर है। हाँ, आचरण में होने के वजह से आपको ये दिल को छू रही है तुम्हारे, नहीं तो दिल में छू नहीं सकती है। सयाजीराव गायकवाड़ की सभा थी और सभा में खड़ा हुआ एक आदमी अहिंसा के बारे में बोल रहा था, बोल रहा था, बोल रहा था, और बोलते बोलते जब पसीने से रेपजेब हुआ ने, तब खीसे में से रुमाल निकालने गया तो अंदर में से ही अंडे के बार गिरे जब एक बाजू अहिंसा की बात कर रहे हैं, दूसरे बाजू हिंसा की तो बात खीस में ही पड़ी है। तो कहने का मतलब इतना ही है कि आचरण होता उनका ही दिल को असर कर सकता है। Som Tyagi जी दो बार तीन बार जो कुछ मिलना हुआ, मिलने के बाद ऐसा लगा कि प्रभाविकता तो इनके अंदर है ही, मगर प्रभाविकता भी आती है तो परमानेंट प्रभाविकता कहां से मिलती है? आचरण बिना मिल ही नहीं सकती। हाँ, ये परमानेंट शायद कुछ भी प्रभावकता ये खड़ा कर दो ना कुछ भी, तो थोड़े टाइम के लिए वो परमानेंट नहीं रहता है। हाँ, थोड़े टाइम के लिए रहता है, मगर परमानेंट प्रभाविकता जो दिखाई देती है, आप जैसे बहुत सारे युवक वर्ग है, हाँ, बुढ़े वर्ग थोड़ी है यहाँ। युवक वर्ग क्यों आते हैं? युवक वर्ग के आज की बहुत बड़ी समस्या अंदर की बहुत सारी पड़ी हुई है, उनको कुछ पाने की भी भावना है, मगर ऐसे आदमी मिल नहीं रहे। साहब हमें तो ऐसे ही बोलना पड़े, हम शायद वेशधारी है, ये वेशधारी नंबर ये संत का ही काम कर रहे हैं बहुत बड़े। हाँ Som Tyagi जी, हाँ जी जी, बोलना ही नहीं, बस कहने का मतलब इतना ही है। आज हमें आना है तो व्यवहार से नहीं आया मैं यहाँ, हाँ आपके बीच में मिलने के लिए भी नहीं आया कि Som Tyagi जी यहाँ आए तो एक बार आया, अभी दोबारा हम नहीं मिले, नहीं, एक व्यवहार से नहीं आया। मगर हमारे आदेश मुनि जी ने भी कहा कि मैं शिविर में तो गया ही नहीं हूं। मैंने बोला मैंने तय करके रखा है, आज के दिन मुझे जाना भी है, नहीं चलूंगा भी सही मैं। अने यहाँ आने को हुआ, मगर जो आपका जो अनुभव दिखा ना एक एक का, ये अनुभव की बात ये बता रही है कि जीवन विद्या, जीवन परिचय, जीवन अध्ययन ये क्या काम कर रहे हैं। तो ये आदमी को, मानव मानव को एक पास में लाने की जो प्रक्रिया अनंत संतों ने बताई है पूर्वे, मगर वो किताबों के अंदर या तो ऐसे चलती होगी अलग-अलग समाजों के बीच में, मगर सब समाज को जुड़ने के लिए, समाज समाजीकरण को अच्छी तरह चलाने के लिए जो प्रक्रिया जो Som Tyagi जी, नगराज जी ने जो बताई है, इनका जो परिश्रम है, पुरुषार्थ है, प्रयत्न है, वो जल्दी से जल्दी सफलता को पावे। बस बात तो इतना ही है, इनका ज्यों तिल भीतर तेल है, ज्यों चकमक में आग, तेरा प्रीतम तुझ में है, जाग सके तो जाग। हाँ, बात इतना ही है। जो कुछ भी करो, चिंतन के अंदर जाओ, मनन के अंदर जाओ, निदध्यासन के अंदर जाओ और ध्यान की प्रक्रिया के अंदर जाते जाते हुए समत्व को सिद्ध करना होगा। समत्व हमें सिद्ध हुआ तो हम खुद ही जीवन हमारा सिद्ध हो ही जाता है। समत्व पाने की प्रक्रिया, अभी वो धन की बात कर रहे थे, कहाँ गए वो पहले? हाँ, हाँ, उन्होंने धन की बात की। स्वधन की जब बात आई तो स्वधन ऐसे तो श्लोकों में पढ़ते रहते, करते रहते हैं। ये आंख खोलना ये सदगुरु का ही काम है, हाँ, दूसरा कोई खोल नहीं सकता। बड़े भाग के पुण्य से सदगुरु मिले दयाल। हाँ, क्या मिले? बड़े भाग के पुण्य से सदगुरु मिले दयाल, तुलसी तीनों मीट जाए धार मार आकार। क्या बदलता है? पारसमणि का स्पर्श हो है ना, तो पारसमणि ऐसा सुना है कि पारसमणि लोहे को स्पर्श करता है तो क्या बन जाता है वो सब? देखा तो नहीं है मगर सुना है सबने। हाँ, तो पारसमणि के स्पर्श से कंचन भई तलवार, तुलसी तीनों ना मिटे धार मार आकार। स्पर्श शायद तलवार को हो जाए ना तो तलवार तो तलवार ही रहती है। हाँ, उनका धार मारो आकार मिटता नहीं है, मगर सदगुरु जैसा योग जहां प्राप्त हो जाए ना, न जाने नारायण हमें किस रूप में मिल जाए। हाँ, बस इसका मतलब यही होता है कि कोई, कोई भी व्यक्ति कभी क्या आप उनको अच्छा देके चली जाती है पता नहीं लगता। नारायण हमें किस रूप में मिल जाए, ये नारायण जैसा काम Som Tyagi जी जो कर रहे हैं, इनकी जो बहुत भावना है कि समाज, समाज के अंदर ये जो जाएगा ये नहीं जाएगा तो समाज बिखर जाएगा, देश बिखर जाएगा, राष्ट्र बिखर जाएगा। इसके लिए आय का काम है, इंफ्रास्ट्रक्चर अंदर का जो काम है वो काम तो इस बात से ही होगा। इनका प्रयत्न बहुत सफलता को पाने के लिए आप सबके अंदर जो जला है दीप, वो दीप को यहां मत रख देना। इस दीप को तो तुम जब तुम्हारे पास में दूसरे जो है उनको भी लाने का प्रयत्न आप करेंगे न तो ही सके बन सकेगा। यहाँ दीप से दीप प्रज्वलित होंगे तो ये पूरा देव आगे आगे बढ़ते हुए प्र-, ज्यादा प्रज्वलित होते हुए प्रकाश देगा। मगर प्रकाश देने का काम सोम भाई एक का नहीं है यहाँ भी। हाँ, इनका काम इतना ही था कि हम आपको सिखा दे, बता दे, करो आप, आपके जीवन के अंदर आपको आनंद आता है, आपको कुछ अच्छा मिला इसके अंदर, कुछ इस बात के अंदर हमारी बात में वजन है तो वो वजन आपको लगे तो आप दूसरों के पास भी पहुंचाने का प्रयत्न करते रहो। और हमारा जो ध्येय है वो ध्येय आपसे ही सिद्ध होने वाला है, हमारे से सिद्ध नहीं होने वाला है। हाँ, ऐसे ये Som Tyagi जी की जो भावना है, इस भावना को सफलता के अंदर आप जहां जहां भी जाओ, हाँ, कोई वडनगर बोला, कोई विसनगर बोला, कोई गांधीनगर बोला, कोई वहां हरियाणा बोला, ये हरियाणा वाले भाई ने भी बहुत बड़ी बात कर दी। हाँ, ये सुधार कहां से आता है? सदगुरु का योग होता है ना, तभी ये सुधार आ सकता है ना। ये मूल का सुधार है, अंदर का सुधार है। हाँ, अंदर का सुधार जैसे भी जब, जब तक नहीं आवे तब तक बाहर की इमारत तो कैसे रहती है, पत्ते के मेल जैसे रहती है। हाँ, कभी पवन आवे और उड़, उड़ भी जा सकती है, मगर अंदर का जो फाउंडेशन जो मजबूत होगा, ये फाउंडेशन का काम Som Tyagi जी, सांदीपनी विद्या मंदिर के हाँ प्रोफेसर, टीचर सब यहाँ आज उपस्थित रहते हुए आठ दिन सोम भैया और ये जीवन विद्या परिचय शिविर के लिए जो कुछ भी योगदान दे रहे हैं ना, समय का योगदान है, क्योंकि आप सब तो आ जाओ, इनकी व्यवस्था के लिए भी इन्होंने भी जो अच्छी भावना बना के रखी है। हर बार ऐसी भावना बना के बैठना, पहले शिविर के अंदर जो उत्साह था इस दो गुना ना, अभी जब भी शिविर आपके पास यहाँ आवे पालीताना के अंदर, तब चौगुना उत्साह के साथ सांदीपनी विद्या मंदिर जुड़े रहे तो यहाँ एक व्यवस्था अच्छी है सब यहाँ रहने करने की, मगर ये व्यवस्था के अंदर साथ में आपकी भी उत्साहितता इतनी जरूरी है कि सोम भैया को बार बार यहाँ पालीताना आने का मन हो जाए। हाँ, ये आएंगे तो ये सब आने वाले हैं। हाँ, इसके बिना शक्य नहीं है। तो खास आप सबको भलामण कर रहा हूँ, सांदीपनी विद्या मंदिर भी जो उत्साह से काम करे, दो गुना उत्साह, चार गुना उत्साह से ये काम के अंदर आप जुड़े हैं। आज कहाँ पहुंचे, कौन सी पोस्ट पे? हाँ, पुलिस अधीक्षक नवसारी के मोरी साहब ने जब मैं आया ना यहाँ, तो कोई बोल रहे थे कि पुलिस अधीक्षक आए आए आए, मगर व्यक्ति तो पता ही लग जाता है कहाँ से भी। नहीं, तब मैं वहाँ पहले दिन वहाँ मिला तो मैंने कहा आप पुलिस खाते में डीवाईएसपी साहब ऐसा कुछ बोला। हाँ तो जी साहब, कुछ बोले नहीं वो, हाँ नहीं बोले मुझे। लघुता में प्रभुता बसी, प्रभुता से प्रभु दूर, ऐसी बात थी। और आज जब जो बात की है गुजराती तो आने शब्द आ जाता है, हाँ? क्योंकि हिंदी बोलते ही कम है। राष्ट्रभाषा जरूर है, मगर यहीं रहे, यहीं बड़े हुए, यहीं गुरुदेव गुरुजनों की सेवा के अंदर जिंदगी अच्छी हमारी निकालते रहे। हमें जीने का, जिंदा रहने का और जीने का, हाँ बहुत अच्छी बात इन्होंने बता दी। नशा हर चीज में हमें पीना नहीं आया, हाँ बस पीना आ जाएगा ये बात तो तुम्हारा हमारा आप सबका काम हो सकता है। बात करनी थी डीवाईएसपी साहब मोरी साहब ने जो कहा कि मैं मेरी जिंदगी के अंदर पद, सम्मान, पैसा सब मेरे पास, मगर ये दिशा की जब बात थी ना, वो बात मुझे अभी है। जीवन विद्या, जीवन परिचय, जीवन अध्ययन, ये शिविरों से जो कुछ भी प्रबोधन कार्य से हमको मिला, उससे पता लगा कि इससे आगे कुछ है। तब हमें हमारे परिवार के।
पहचानने की जो कला भी अब जो मिल रही है, जो दृष्टि भी जो मिल रही है, तो ये Jeevan Vidya, जीवन परिचय, जीवन अध्ययन शिविर से हमें मिला। ऐसा जो कुछ भी उद्बोधन सामने से जो आ रहे हैं ना, ये अनुभव, ये अनुभव, ये अनुभव, ये यूट्यूब के माध्यम से बहुत सारे आदमियों को प्रेरणा स्रोत बनने वाले। क्या बनने वाले हैं? आप जो शेयरिंग कर रहे हैं ना, ये, ये शेयरिंग बहुत महत्व की है। आपकी शेयरिंग हजारों को दीप प्रज्वलित करने के अंदर निमित्त बनने वाली है। हम क्या थे, न हम अभी कहाँ पहुंचे हैं, इस बात के अंदर ये आपकी शेयरिंग एक एक की, अभी भी कोई शेयरिंग वाला बाकी हो ना तो आप बैठना मत, एक मिनट भी बोल के इनको उत्साहित करके आगे आगे ये प्रवाह को गंगा तीर, गंगा की तरह बहाते रहो। यही हमारी शुभ भावना। Som Tyagi जी गुजरात के अंदर नहीं बल्कि राष्ट्र और विश्व के अंदर ये आपकी जो भावना है, ऐसे ऐसे भावनात्मक जगत से भी फैलते फैलते सब आत्मजीवों को खुद का परिचय हो और परिचय के साथ आत्मकल्याण खुद का करके अपना मार्ग निष्कंटक बने रहो, यही भावना रखते हैं हम।
नमस्कार। एक मिनट में मैं मेरा टेकअप, अ, पोषक पटेल अहमदाबाद से। जो विनू भाई गोधानी की प्रस्तुति हुई, इसके पहले भैया ने बोला था शब्द यूज करने नहीं है, शब्द ऊपर से आते हैं और बोलते हैं मेरे को यूज करो। तो तीन चीज, अज्ञानी को पहले मिलता है, विज्ञानी को बाद में मिलता है, और हमारे जैसे, मेरे जैसे ज्ञानी को सबसे लास्ट मिलने वाला है। <laughs> वो मेरे को प्रतीत हो गई। मेरे विवाह गहराई में छह संबंध में मेरी बीवी पकड़ पाया। हालांकि 2012 से जीवन विद्या से जुड़ा हुआ हूँ, फिर भी ध्यान नहीं गया कितनी शिविर की, कितने साल से जुड़े हुए वो इम्पोर्टेंट नहीं है। निष्कर्ष क्या लेके निकले और कहाँ पे ध्यान गया, वो सबसे बड़ी बात मेरे लिए टेकन है। अभी तक लाइफ में जो भी प्लस माइनस इधर उधर हुआ है, इसका कुछ ना कुछ रिग्रेट रहता था। लेकिन भैया ने बोला अस्तित्व की जो नृत्य है, बारात है, इसमें जो अप्स भी है वो भी नृत्य है, डाउन्स भी वो भी नृत्य है, तो बस इसमें बह जाओ। तो काफी कुछ स्ट्रेस, काफी कुछ बाल भी इसकी वजह से गिर गए थे, तो स्ट्रेस काफी कुछ निकल गया। बस मेरा टेक ऑन वही है। धन्यवाद। वापिस आए कि नहीं लाना है अब।